Everyone, welcome to my channel. मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। तो आज जो हम करने वाले हैं वो क्वेश्चन पेपर 2021 का है और प्रवक्ता का है, पीजीटी। प्रवक्ता का मतलब पीजीटी, ठीक है। पीजीटी का क्वेश्चन पेपर करने वाले हैं 2021 का, संगीत गायन विषय का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर आपने अभी तक वो नहीं देखा है तो आपको बता दूं कि नेट के लिए, नेट और जेआरएफ पे कट ऑफ पे मैंने एक वीडियो बनाई है, ठीक है। कितनी कट ऑफ जाएगी उस पे बनाई है और बहुत अच्छी तरीके से वो मैंने कट ऑफ बनाया है। 2019 में दो एग्ज़ाम हुए थे, 2020 में एक एग्ज़ाम हुआ, फिर 2021 में दो एग्ज़ाम हुए, अब 2022 में हुए दो एग्ज़ाम। तो इन सबको देखते हुए, इन सारे क्वेश्चन पेपर को देखते हुए 2023 में जो अभी एग्ज़ाम हुआ है उसका कट ऑफ मैंने बताया है, सभी का कट ऑफ मैंने लिख लिख के उसमें बताया, तो वो आप ज़रूर देखना। लास्ट वीडियो वही थी, अभी आप जाके देखो उसको, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला प्रश्न है, भरतनाट्यम नृत्य का आरंभ किसने किया, किससे किया जाता है? जैथीस्वरम, अलारिपु, शब्दम, वर्णम। इसका सही आंसर होगा बी। ओके, बी आंसर इसका सही है। भरतनाट्यम भारतीय शास्त्रीय नृत्य की एक प्रमुख शैली है। इस नृत्य को चधिर अट्टम भी कहते हैं, ठीक है। इसका आरंभ अलारिपु से किया जाता है। अलारिपु इस अंश में कविता लॉल लॉल्टू कुट्टू रहती है। इसी के छंद में आवर्ती होती है। त्रिश या मिश्र छंद तथा करताल और मृदंग के साथ यह अंश अनुष्ठित होता है। इसे नित्यानुष्ठान की भूमिका कहा जाता है। इसके बाद जातिस्वरम, शब्दम, वर्णम, पदम और तिलाना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 2 है, राग में कम से कम कितने स्वरों का प्रयोग आवश्यक है? 5, 7, 12 या 10। The use of how many minimum swaram are estimated in a rags. सही आंसर है इसका ए, 5। राग में कम से कम 5 स्वरों का प्रयोग आवश्यक है तथा अधिक से अधिक 7 स्वरों का प्रयोग किया जाता है। भारतीय संगीत में मुख्य 7 स्वर होते हैं, सारे गामा पाधानी। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, पंचम स्वर की आंदोलन संख्या कितनी है? 240, 300, 320 या 360। इसका सही आंसर होगा डी, 360। पंचम स्वर की आंदोलन संख्या 360 होती है। षडज की आंदोलन संख्या 240 है। इसी को आधार मानकर अन्य स्वरों की आंदोलन संख्या निकाली जाती है, जैसे षडज 240, ऋषभ 270, गंधार 300, मध्यम 320, पंचम 360, धैवत 405 और निषाद 450 है। ओके, और ये जो क्वेश्चन पेपर है यूपी पीजीटी है, ठीक है, यूपी पीजीटी का है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4। राग गुजरी का वादी संवादी स्वर है ग ध रे मा ध ग गनी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो है सी। ओके, राग गुजरी तोड़ी का वादी धैवत है, कोमल धैवत, एवं संवादी गंधार है, कोमल गंधार। वर्तमान समय में प्रचलित गुजरी तोड़ी तोड़ी ठाटजन्य राग है। पंचम वर्जित होने के कारण इसकी जाति साड़व साड़व है। <clears throat> इस राग का गायन समय दिन का द्वितीय पहर है। इस राग की, की जो प्रकृति है वो गंभीर है, गंभीर प्रकृति का ये राग है। हम्म, यह भक्ति तथा करुण रस के से परिपूर्ण राग है। भक्ति और करुण रस से परिपूर्ण राग है। नोट, आयोग के अनुसार विकल्प सी सही है, किंतु राग गुजरी तोड़ी का वादी स्वर कोमल ध वे संवादी स्वर कोमल रे है। ठीक है, नोट में ये अलग से दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच है, धमार गायन किस शैली के समीप है? ख्याल, ध्रुपद, टप्पा या ठुमरी? ये शायद आपने देख लिया होगा, तो ये देख लीजिए। बी आंसर इसका सही होगा। धमार गायन ध्रुपद शैली के समीप है। यह गीत का एक प्रचलित प्रकार है। धमार को होरी भी कहते हैं। यह धमार ताल में बद्ध रचना है तथा इसमें अधिकतम राधा कृष्ण के होली खेलन और ब्रिज की होली का वर्णन मिलता है। इसमें भी ध्रुपद के समान नोम तोम का आलाप तथा लयकारी विशेष महत्व रखती है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह है, कर्नाटक संगीत का महत्वपूर्ण अंग है पल्लवी, जावली, कृति या तिल्लाना। इसका सही आंसर है सी, कृति। ठीक है, मुझे लगता है इसे थोड़ा सा मुझे हाँ जूम करना पड़ेगा। तो कर्नाटक संगीत गायन शैली के प्रमुख रूप से वर्णन के तीन मुख्य भाग पल्लवी, अनुपल्लवी तथा मुख्य श्रव होते हैं। इसकी तुलना उत्तर शैली के ठुमरी के साथ की जा सकती है। जावली एक प्रेम प्रधान गीत शैली है। भरतनाट्यम के साथ इसे विशेष रूप से गाया जाता है। कृति अथवा कीर्तनम कर्नाटक संगीत की तेलुगु, तमिल तथा संस्कृत भाषा गायकी गाई जाने वाली उत्कृष्ट एवं लोकप्रिय लोकप्रिय रचना है। उत्तरी भारत में प्रचलित तराना के समान ही कर्नाटक संगीत में तिल्लाना होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर सात है, कवि लोचन द्वारा किस ग्रंथ की रचना की गई थी? राग तरंगिणी, संगीत परिजात, संगीत दर्पण, राग तत्व विबोध। अगर अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे रखा है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए, कवि लोचन द्वारा राग तरंगिनी ग्रंथ की रचना हुई है। राग तरंगिनी कुछ विद्वान इसे बारहवीं शताब्दी का ग्रंथ मानते हैं और कुछ चौदहवीं शताब्दी का। इसके लेखक लोचन हैं और ये लोचन जहाँ का मैं निवासी हूँ वहीं के लोचन जी निवासी हैं, या ऐसे ऐसे नहीं, ऐसे बोलो कि जहाँ के लोचन जी निवासी हैं वहीं का मैं निवासी हूँ, मिथिला। ठीक है, मैं मिथिला का निवासी हूँ और वहीं के लोचन जी भी निवासी हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। इसमें ग्राम मूर्छना जाति गायन के स्थान पर जन्य जनक अथवा ठाट पद्धति का वर्णन मिलता है। ओके, 1625 ईस्वी में पंडित दामोदर द्वारा संगीत दर्पण की रचना हुई। यह ग्रंथ हिंदी, फारसी, गुजराती आदि भाषा में लिखा गया है। राग तत्व विबोध सोमनाथ द्वारा वे संगीत परिजात आहोवल द्वारा लिखा गया है। ओके, क्वेश्चन नंबर आठ है, अलाप प्रधान गायकी ख्याल के किस घराने की विशेषता है? ग्वालियर, जयपुर, आगरा या किराना? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा D, Kirana. Okay, D answer इसका सही है। आलाप प्रधान गायकी ख्याल के किराना घराने की विशेषता है और किराना घराने में अधिक ऊंचे सुर से अति विलंबित लय में गाने की परंपरा है। इसमें लय की अपेक्षा स्वर पर अधिक बल दिया जाता है और विलंबित ख्याल अधिकतर एक ताल में गाए जाते हैं। इसे घराने में ठुमरी गायकी का विशेष स्थान है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, दोपहर बारह बजे से रात्रि के बारह बजे तक गाए जाने वाले राग को क्या कहते हैं? उत्तर राग, पूरब राग, आश्रय राग, परमेल प्रवेशक राग।
तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, पूर्व राग। ठीक है, दोपहर 12 बजे से रात्रि 12 बजे तक गाए जाने वाले राग को पूर्व राग कहते हैं। पूर्वादि राग जिन रागों का वादी स्वर जब सप्तम के पूर्वांग अर्थात सारे गामा इसमें से होता है तो वे पूर्वांगवादी राग कहे जाते हैं। ऐसे राग प्राय दिन के पूर्व भाग यानी दिन के 12 बजे से रात्रि के 12 बजे तक के समय में गाए बजाए जाते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर चार है, क्वेश्चन नंबर दस है, हनुमान मत के हनुमत मत के छह राग में से एक राग कौन सा है? मेघ, नट नारायण, भैरवी या बसंत? ऐसे प्रश्न आने के ज्यादा चांसेस होंगे इस बार टीजीटी में भी, ठीक है, पीजीटी में तो होंगे ही, टीजीटी में भी होंगे। ओके, देखिए इसका सही आंसर होगा आपका, इसका सही आंसर ए है। हनुमत मत के छह राग में से एक राग मेघ है। ठीक है, इसके छह राग भरत मत के समान थे, प्रत्येक में पांच पांच रागनियां और तीन तीन पुत्र माने गए जो भरत से भिन्न थे। ठीक है, अब देखिए जो इसके जो छह हैं राग, एक है भैरव, दूसरा है कौशिक, तीसरा हिंडोल, चौथा दीपक, पांचवा श्री, फिर मेघ, छह हैं। ओके, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कर्नाटक संगीत में सात स्वरों का समूह क्या कहलाता है? पल्लवी, जाति स्वरम, स्थायी या सुल सुलादी? सही आंसर सी होगा, स्थायी कहलाता है। ओके, कर्नाटक संगीत में सात स्वरों का समूह स्थायी कहलाता है। स्थायी का अर्थ है छोटे छोटे स्वर स्वर समुदाय। प्राचीन ग्रंथकार इसी को को स्थायी स्वर कहते हैं, इसी को है ये, ठीक है, इसी को स्थायी स्वर कहते हैं। संगीत रत्नाकर में स्थायी स्वर का सामान्य अर्थ संगीत प्रधान शब्द बंध या राग या स्थायी का उल्लेख है। कर्नाटक संगीत में सात स्वरों कर्नाटक संगीत में सात तालों के समूह को सुलादी कहते हैं, ये भी याद रखना, ठीक है। कर्नाटक संगीत में सात ताल जो होते हैं उसे सुलादी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, मध्यम ग्राम में धैवत कितनी श्रुति का है? दो श्रुति का, चतुश्रुति का, पंचम श्रुति का, षट श्रुति का। How many dhaivats shruti are the in madhyam grams? Right answer B, चतुश्रुति। मध्यम ग्राम में धैवत चार श्रुतियों का होता है। इसके सात स्वरों क्रम से चार तीन दो, फिर चार तीन चार दो श्रुत्यांतरों का स्थित रहता है। इसी ग्राम के पांचवें और छठे स्वर षडज ग्राम के स्वरों से भिन्न है, अन्य अन्यथा सभी शेष सभी स्वर समान है। दूसरे शब्दों में प की तीन और ध की चार श्रुतियां हो जाती है। बस यही है, प की तीन श्रुति हो जाती है, ध की चार श्रुति हो जाती है, बाकी इसमें कुछ देखने वाला नहीं है। अंत अब मध्यम ग्राम के सातों स्वरों को जो क्रम से है वो है चार सौ चार सौ बत्तीस, ऐसे नहीं बोल सकते, चार तीन दो चार तीन चार दो श्रुतियों की दूरी पर स्थापित हो गए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, राग मालकोश का गायन समय है रात्रि का तृतीय प्रहर, दिन का द्वितीय प्रहर, रात्रि का द्वितीय प्रहर, दिन का तृतीय प्रहर। इसका सही आंसर होगा A. Okay, A is right answer. राग मालकोश का गायन समय रात्रि का तृतीय प्रहर है। जनप्रिय राग मालकोश को भैरवी ठाट से उत्पन्न माना गया है। इसमें ऋषभ और पंचम वर्ज्य है। अंत इसकी जाति औड़व औड़व है। वादी मध्यम और संवादी षडज है। इसमें गंधार, धैवत और निषाद तीनों स्वरों तीनों का कोमल लगते हैं। इसी राग में अगर नी को शुद्ध कर दिया जाए तो यह राग चंद्रकोश हो जाएगा। ओके, चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 14 है, अलापिनी नाम किसका है? राग, श्रुति, जाति या ताल? राइट आंसर बी है श्रुति। अलापनी नाम किसका है? तो श्रुति का ही है, आपको अच्छे से पता है। अलापनी श्रुति का नाम है। यह षडज ग्राम का सत्रहवीं श्रुति है। वह नाद जिसे हम स्पष्ट रूप से सुन सके वो श्रुति कहलाता है। वह नाद जिसे हम स्पष्ट रूप, रूप से सुन सके वो श्रुति कहलाता है। समझ सके तथा किन्हीं दो नादों के बीच का अंतर बता सके वो श्रुति कहलाता है। ठीक है, कितनी अच्छी डेफिनेशन है, याद कर लो इसे। वह नाद जिसे हम स्पष्ट रूप से सुन सके, समझ सके तथा किन्हीं दो नादों के बीच का अंतर बता सके श्रुति कहलाता है। 22 श्रुतियां हैं जिनके नाम हैं तीव्रा, कुमुंदती, मंदा, छंदोवती, दयावती, रजनी, रक्तिका, रौद्री, क्रोधा, वर्जिका, प्रशानी, प्रीति, मार्जनी, क्षिति, रक्ता, संदीपनी, अलापनी, मंदती, रोहिणी, रम्या, उग्र, शोभनी। ठीक है, तो ये है 22 के 22 श्रुतियां। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, बोल बाट की ठुमरी किस ताल में गाई जाती है? दादरा, एक ताल, कहरवा या दीपचंदी? सही आंसर है इसका डी, डी आंसर इसका सही है, दीपचंदी। बोल बाट की ठुमरी दीपचंदी ताल में गाई जाती है। ठुमरी गायकी में श्रृंगार रस का प्रधान है। ठुमरी गायकी में कर्ण, मीड़, मुर्की, खटका आदि से अलंकृत छोटे छोटे भावुक अलाप, शब्द अलाप, तान एवं शब्द तानों का प्रयोग होता है। ठुमरी गायकी का प्रदर्शन दीपचंदी ताल में किया जाता है। इसमें 14 मात्राएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, किस राग में पूर्वांग में गंधार व उत्तरांग में पंचम स्वर पर न्यास होता है? In which raga the nyas is on Gandhar in Purvang and on Pancham in Uttarang. तो पूरिया धनाश्री, मालकोस, तोड़ी, भोपाली।
राइट आंसर है ए पूरिया धनाश्री। पूरिया धनाश्री राग के पूर्वांग में गंधार, उत्तरांग में पंचम प्रन्यास होता है। पूर्व पूरिया धनाश्री राग में पूर्वी ठाट जन्य राग माना गया है। इसमें ऋषभ, धैवत, कोमल तथा तीव्र मध्यम प्रयोग किया जाता है। जाति संपूर्ण संपूर्ण वक्र है। ओके, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। क्वेश्चन नंबर 17, हिंदुस्तानी संगीत में किस राग को अमर राग कहा गया है? मालकोस, पूर्वी, मधुवंती या केदार? बहुत अच्छा प्रश्न है और इंपॉर्टेंट भी कुछ ज्यादा है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Which raga is known as Amar raga in Hindustani music? Is right answer, सही आंसर है इसका हिंदुस्तानी संगीत, बी डी आंसर सही है। हिंदुस्तानी संगीत में केदार राग को अमर राग कहा गया है। अमर राग किसे कहा, कहा गया? याद रखना अच्छे से, केदार को अमर राग कहा गया है। केदार को दोनों मध्यम वाला कल्याण ठाट का केदार अमर राग है। मावादी सासमवादी वाला यह राग रात्रि के प्रथम प्रहर में गाया जाता है। इसके आरोह में रे ग और अवरोह में ग वर्जित होने के कारण इसकी जाति क्या है? औड़व साड़व है। ओके, इसकी जाति क्या है? औड़व साड़व है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे, झुमरा ताल में ताली किन मात्राओं में पड़ती है? ऑन which मात्रा तालीस आर प्लेड इन झुमरा ताल? 1 3 11, 1 4 11, 3 7 11, 1 5 13। झुमरा ताल को अच्छे से याद कर लेना क्योंकि इसमें से बहुत ज्यादा प्रश्न बनते हैं हर एग्जाम में, चाहे वो यूपी टीजीटी का हो, पीजीटी का हो, ठीक है, या आपका केवी का हो, या एनवीएस का हो, या D trip D triple S B का हो, बहुत ज्यादा बनते हैं। तो अच्छे से झुमरा ताल को करना। नेट हो, ठीक है, इसमें भी बहुत बनते हैं। <coughs> राइट आंसर है बी 1 4 11 पे। ओके, अब देखिए क्या है, झुमरा ताल में ताली 1 4 11 पर होती है। झुमरा ताल में 14 मात्राएं होती है, 4 विभाग होते हैं, 8 पर खाली होती है। इसका विशेष प्रयोग विलंबित लय में ख्याल गायन के साथ संगत में होता है। मिश्र ताली, मिश्र जाति के इस ताल का छंद 3 4 3 4 है। अंत यह अर्ध संपदी ताल कहलाती है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, इन विच वोकल स्टाइल, किस गायन शैली में मुर्की का प्रयोग वर्जित है? ठुमरी, टप्पा, ध्रुपद, ख्याल। आसान प्रश्न है।
इसका सही आंसर है सी। ओके, सही आंसर इसका सी है ध्रुपद। ध्रुपद गायन शैली में मुर्की का प्रयोग वर्जित है। ध्रुपद गंभीर प्रकृति का गीत है, इसे गाने में कंठ और फेफड़े पर बल पड़ता है, इसलिए इसे मर्दाना गीत कहते हैं। ध्रुपद में सर्वप्रथम नोमतोम का विस्तार आलाप करते हैं। ध्रुपद में खटके अथवा तान के समान चपल स्वरों समूह नहीं दिखाए जाते, बल्कि मीड़ और गमक का प्रयोग अधिक किया जाता है। तो ये है। क्वेश्चन नंबर 20 है, आबुल मोरा बाबुल, सॉरी आबुल बोल दिया हमने, बाबुल मोरा नैहर छूटो जाए किस गायक की प्रसिद्ध बंदिश है? फयाज खां, ओमकार नाथ ठाकुर, बड़े गुलाम अली खां, किशोरी अमोनकर। ये जो प्रश्न है ना, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप बोलोगे जी कि आप सारे प्रश्न को तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है तो इंपॉर्टेंट नहीं बोलेंगे, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। इस राइट आंसर इसमें से बाबुल मोरा नैहर छूटो जाए नवाब वाजिद अली शाह की प्रसिद्ध बंदिश है। ठीक है, तो इनमें से कोई नहीं है। संगीत की विधा ठुमरी के जन्मदाता कहे जाने वाले अवध के नवाब वाजिद अली शाह ने ठुमरी के साथ एक और प्रयोग किया। इस प्रयोग ठुमरी को कथक नृत्य के साथ गाया जाता है था गाया जाता था और गाया जाता है भी। इन्होंने कई बेहतरीन ठुमरियां रची। कहा जाता है कि जब अंग्रेज ने अवध पर कब्जा कर लिया और नवाब वाजिद अली शाह नवाब कब्जा कर लिया और नवाब वाजिद अली शाह को देश निकाला दे दिया, तब उन्होंने बाबुल मोरा नैहर छूटो जाए यह प्रसिद्ध ठुमरी गाते हुए अपनी रियासत से अलविदा कहा। इस गीत को भीमसेन जोशी जी ने भी बहुत गाया। फिल्म स्ट्रीट सिंगर उन्नीस सौ उनतालीस में इसे के एल सहगल जी ने गाया था। यह भैरवी राग में गाया गया है। ठीक है, आयोग के अनुसार सी सही है और आयोग ने इसे क्या माना है? सी इसका आंसर सही माना है। सी कौन है? बड़े गुलाम अली खां।
हँ बड्ड नीके छै। ई नहि तऽ नहि ओहि संगे।
क्वेश्चन 21 है, ख्याल का आविष्कार किस शताब्दी में हुआ? चौदहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं या पंद्रहवीं?
Is right answer. इसका सही आंसर 15वीं शताब्दी माना जाता है, कहीं कहीं पे 14वीं शताब्दी भी लिखा हुआ है। वैसे 15वीं शताब्दी इसका बोलना ज्यादा उचित माना जाएगा, ठीक है। तो देखिए, ख्याल गायकी की कल्पना प्रधान शैली है, इसमें श्रृंगार रस की प्रधानता होती है। जिस समय वास्तुकला में महल बने और रीतिकालीन काव्य लिखे गए, उसी समय ख्याल शैली, ये शैली गलत लिखा हुआ है, प्रचार में आई। कई विद्वानों के अनुसार मत अनुसार ख्याल गायकी का उद्गम 12वीं शताब्दी 13वीं शताब्दी में ध्रुपद के साथ हुआ। इस शैली को खोजने वे अपनाने वाले पहले कलाकार हजरत अमीर खुसरो हुए। हजरत अमीर खुसरो
नहीं मारा।
कई विद्वानों के मत अनुसार ख्याल गायकी का उद्गम 12वीं या 13वीं शताब्दी में हुआ। इस शैली को खोजने वाले पहले हजरत अमीर खुसरो, हजरत अमीर खुसरो के बाद जौनपुर के सुल्तान मोहम्मद शाहरुखी और हुसैन शाहरुखी ने भी 14वीं शताब्दी में इस शैली को खूब बढ़ावा दिया। आयोग ने डी माना है 15वीं शताब्दी, आयोग ने पंद्रहवीं शताब्दी को सही माना है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, पंडित लोचन ने कुछ कितने मेलों का उल्लेख किया है? पंडित लोचन ने कुल कितने मेलों का उल्लेख किया है? 20, 12, 19 या 22? आज थोड़ा सा मिस्टेक्स हो रहे हैं, वो तो उसके लिए मैं माफी चाहता हूं। देखिए इसका सही आंसर होगा बी, ओके 12। पंडित लोचन ने कुल बारह मेलों का उल्लेख किया। मिथिला निवासी लोचन के ग्रंथ का नाम राग तरंगिनी है। मैंने आपको बताया था कि मैं भी मिथिला का ही हूं, अभी अभी बताया था, मिथिला यहाँ पे लिखा भी हुआ है, जिसमें राग रागनी और संज्ञान ठाट पद्धति के अनुसार रोगों को वर्गीकृत किया गया है। इसका शुद्ध सप्तक वर्तमान में काफी के समान था, जिसे कवि लोचन भैरवी कहते थे। कि लोचन जी क्या कहते थे? उसे भैरवी कहते थे। ओके, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, जावली किस नृत्य के साथ गाई जाती है? With which dance Javali is sung? Kuchipudi, Manipuri, Bharatanatyam में कथकली।
सही आंसर इसका सी होगा, भरतनाट्यम। भरत मुनि ने, भरत मुनि के नाट्य शास्त्र 200 ईस्वी पूर्व से 200 ईस्वी के साथ प्रारंभ हुई। अनेक ग्रंथों के भरतनाट्यम नृत्य रूप पर जानकारी प्राप्त होती है। जावली भरतनाट्यम नृत्य के साथ गाई जाती है। श्रृंगार रस प्रधान साहित्य से युक्त यह मध्यलय एवं चंचल प्रकृति के रागों में गाई जाती है। इसमें नायिका वे उसकी सखी परस्पर परस्पर क्या बातचीत के माध्यम से भाव प्रकट किए जाते हैं। जावली में पल्लवी, अनुपल्लवी, चरणम आदि अंग होते हैं। इस शैली का प्रयोग भरतनाट्यम के साथ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 24, वीणा के तार पर श्रीनिवास के स्वर स्थान में कोमल ऋषभ की आंदोलन संख्या कितनी है? What is the frequency of Komal Rishabh on he string of veena of Srinivas swar sthan? Frequency, what is the frequency of Komal Rishabh on the string of veena of Srinivas swar sthan? Is right answer D सही आंसर है इसका। श्रीनिवास के तार पर, सॉरी, वीणा के तार पर श्रीनिवास के स्वर स्थान में कोमल ऋषभ की आंदोलन संख्या 259 सही एक बटे पांच है। कोमल रे की स्थापना सा और रे के बीच के भाग को, जिसकी लंबाई 4 इंच है, 3 भागों में विभक्त किया। सा से दूसरे भाग के अंत में कोमल रे स्थित किया और अंत श्रीनिवास के मेरु और कोमल रे में इस तरीके से आप अच्छे से देख रहे हो अंतर होगा, और क्योंकि प्रत्येक भाग बराबर लंबा इसलिए ये घुड़च घुड़च के इतनी दूरी पर स्थित होगा। ये आपको कभी अलग से मुझे बताना पड़ेगा इस टॉपिक पे, ठीक है, तब आप इसको अच्छे से समझ पाओगे। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, पाइथागोरियन स्केल के कौन से दो शुद्ध स्वर डायटोनिक स्केल के तुलना में ऊंचे हैं? रेमा, गनी, रेसा या पसा?
बी आंसर इसका सही है। पाइथागोरियन स्केल के ग नी दो शुद्ध स्वर डायटोनिक स्केल की तुलना में ऊंचे हैं। ग्रीस के पाइथागोरियम गौरियस नामक विद्वान ने सापा और सा सा संवाद के आधार पर एक स्वर सप्तक की रचना की और उसका नाम अपने नाम पर रखा। इसको उन्होंने लॉ ऑफ फिफ्थ दो अनुपात तीन और लॉ ऑफ ऑक्टिव एक अनुपात दो कहा। क्वेश्चन नंबर 26 है, मतंग ने अपने रागों का कितनी गीतियों के अंतर्गत विभाजन किया है? 5, 7, 10, 9। सही आंसर इसका बी होगा 7। ओके, 7। मतंग ने अपने रागों का 7 गीतों चोछा, भिन्ना, गौड़ी, राग, साधारणी, भाषा, विभाषा के अंतर्गत विभाजन किया है। संगीत का सर्वप्रथम स्वतंत्र ग्रंथ मतंग मुनि बृहदेश, बृहदेशी है। देशी रागों का वर्णन स्वरों के संक्षिप्त नाम से सारे गामा पदनी वे वीणा पर पदों का विवरण मतंग ने ही सर्वप्रथम दिया है। क्वेश्चन नंबर 27 है, स्वरों के संक्षिप्त नाम सर्वप्रथम किस ग्रंथ में प्राप्त होते हैं? संगीत रत्नाकर, नाट्यशास्त्र, बृहदेशी या दंतिल? सही आंसर सी है, बृहदेशी। ओके, स्वरों के संक्षिप्त नाम सर्वप्रथम बृहदेशी ग्रंथ में प्राप्त होते हैं। मतंग ने ही सर्वप्रथम राग एवं स्वर शब्द का परिचय दिया। मतंग ने सर्वप्रथम संगीत के साहित्य में राग शब्द का प्रयोग किया। बृहदेशी में 3 अध्याय, स्वर अध्याय, रागाध्याय, प्रबंध अध्याय और भी अध्याय मिलते हैं। चलिए आगे चलते हैं। किस घराने में विलंबित ख्याल 3 ताल में गाने की परंपरा है? ग्वालियर घराना, इंदौर घराना, बनारस घराना, जयपुर घराना। Right answer D.
जयपुर घराने में विलंबित ख्याल तीन ताल में गाने की परंपरा है। ठीक है, इस घराने के संस्थापक अतरौली घराने के अल्लादिया खां थे। यह घराना जटिल तालों में और अप्रचलित रागों के लिए प्रसिद्ध है। इस घराने में वक्र तानों तथा आलाप की छोटी छोटी तानों से बढ़त करते हुए लंबी दमदार तानें प्रस्तुत की जाती हैं। इसमें प्राय बड़े ख्याल तीन ताल में गाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, श्री मल्लक्ष्य संगीतम किसका ग्रंथ है? ओमकारनाथ ठाकुर, अहोबल, नन्यदेव या विष्णु नारायण भातखंडे। सही आंसर इसका डी है। श्री मल्ल लक्ष्य संगीत ग्रंथ विष्णु नारायण भातखंडे जी का है। इसके द्वारा रचित मुख्य पुस्तकों की सूची इस प्रकार है। हिंदुस्तानी संगीत पद्धति, क्रमिक पुस्तक मलिका छह भागों में, भातखंडे संगीत शास्त्र चार भागों में, अनिव, अ, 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 अभिनव राग मंजरी, लक्ष्य संगीत स्वर मालिका आदि। इसकी पहली पुस्तक स्वर मालिका थी। भातखंडे जी ने 200 राग तैयार किए। उनके पुस्तकों को राग का खजाना भी कहा जाता है। संगीत पर उन्होंने पहली आधुनिक टीका लिखी। क्वेश्चन नंबर 30 है, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर के गुरु कौन थे? Who was the guru of Pandit Vishnu Digambar Paluskar? Maula Bakhsh, Vinayak Rao Patwardhan, Balkrishna Buwa Ichalkaranjikar, Mallikarjun Mansur. इसका सही आंसर सी होगा। ओके, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी के गुरु बालकृष्ण बुआ इचलकरंजीकर थे। ग्वालियर घराने के प्रसिद्ध संगीतज्ञ पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर का जन्म 1872 के, के 18 अगस्त श्रावण पूर्णिमा के तत्कालीन गुरु गुरुंडवाड़ रियासत बेलगांव नामक स्थान में हुआ। इनके पिता का नाम दिगंबर, दिगंबर गोपाल पलुस्कर था। ठीक, राग जौनपुरी के रचयिता कौन माने जाते हैं? मानसिंह तोमर, जयदेव सिंह, सुल्तान हुसैन शर्की या कुमार गंधर्व।
जौनपुरी राग के रचयिता कौन है, इनमें से आपको बताना है। इसका सही आंसर होगा सी। ओके, सी इसका सही आंसर है, सुल्तान हुसैन शर्की। राग जौनपुरी के रचयिता सुल्तान हुसैन शर्की माने जाते हैं। इस राग को आसावरी ठाट से उत्पन्न माना गया है। इसकी जाति साड़व संपूर्ण है। कुछ विद्वानों की धारणा है कि जौनपुरी के सुल्तान हुसैन शर्की ने इस राग की रचना की थी, इसलिए इसे जौनपुरी राग कहा गया। ओके, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 32 है, माया मालव गौड़म राग हिंदुस्तानी संगीत में किसके समकक्ष है? मालकोश, हिंडोल, भैरव या तोड़ी? माया माल मालव गौतम, सही आंसर होगा इसका सी, भैरव के समान है ये। ठीक है, रा, राग हिंदुस्तानी संगीत में भैरव के समकक्ष है। भारत में संगीत की दो पद्धतियां प्रचलित हैं, दक्षिणी पद्धति और उत्तरी पद्धति। ठीक है, दक्षिणी पद्धति, दक्षिणी संगीत पद्धति को कर्नाटक संगीत पद्धति भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 33, राग पूरिया धनाश्री किस ठाट का राग है? आसावरी, मारवा, तोड़ी या पूर्वी? To which thaat raag Puriya Dhanashree belongs? Is right answer D. Okay, Purvi. Puriya Dhanashree राग को पूर्वी ठाट जन्य राग माना गया है। इसमें ऋषभ, धैवत, कोमल तथा तीव्र मध्यम प्रयोग किया जाता है। वादी पंचम तथा संवादी षडज है। जाति संपूर्ण वक्र। गायन समय सायकाल, दिन का चौथा प्रहर है। क्वेश्चन नंबर 34, ब्रह्मताल में कितने विभाग हैं? 10, 14, 12 या 11? इसका सही आंसर होगा बी, 14।
अट्ठाईस होते हैं वैसे। ब्रह्मताल एक अप्रचलित ताल है, इसमें तालों की मात्रा विभाग, सॉरी सॉरी विभाग पूछा गया है ना, मैं मात्रा की सोच रहा था इसलिए 28 मात्रा होती है। ब्रह्मताल में 14 विभाग होते हैं ना, दो दो करके होता है, तो 14 इंटू टू ट्वेंटी एट। ओके, तो ताली 1 5 7 11 13 15 19 और 21 23 25 पर तथा 3 9 17 27 पर खाली होता है। क्वेश्चन नंबर 35 है, मन रंग किस घराने के जन्मदाता माने जाते हैं? आगरा, जयपुर, ग्वालियर, किराना। मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें करवाऊं। आपको एक चीज़ और बता दूं कि अभी जो नेट के कट ऑफ के बारे में मैंने कट ऑफ के बारे में मैंने अच्छे से बता रखा है, तो वो सारा आप जाके देख सकते हैं। कट ऑफ के बारे में एक वीडियो बनाई है, उस पर जाके आप वो देख सकते हैं। लास्ट वीडियो है ये, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी दे दूंगा, या तो आप टेलीग्राम से भी ले सकते हैं। टेलीग्राम का नाम ऑल music exam के नाम से है। देखिए इसका सही आंसर होगा बी, जयपुर। ओके, जयपुर घराने में साधारण रागों में से में भी वक्र ताने ली जाती हैं, जो कि इस घराने की गायकी को सौंदर्यपूर्ण बनाती है। मनरंग जयपुर घराने के जन्मदाता माने जाते हैं। मनरंग सदारंग नेमत खां के पुत्र थे। यह भी बीनकार थे। इन्होंने ध्रुपद, धमार, होरी, होरी और ख्यालों की रचना की है। आगरा घराने के जन्मदाता हाजी सुजान ग्वालियर के नत्थन पीर बख्श, वे किराना घराने के अब्दुल करीम खां साहब जी थे। क्वेश्चन नंबर 36 है, ध्रुपद के प्रचार प्रसार का श्रेय किसे जाता है? बड़े मोहम्मद खां, मोहम्मद शाह रंगीले, मानसिंह तोमर, अमीर खुसरो। सही आंसर सी है, मानसिंह तोमर।
ध्रुपद के प्रचार प्रसार का श्रेय मानसिंह तोमर को जाता है। इसके लिए इन्होंने ग्वालियर के एक विद्यालय भी खुलवाया था जिसका नाम ग्वालियर स्कूल ऑफ म्यूजिक था। ध्रुपद गंभीर प्रकृति का गीत है, इसमें गाने में कठिन और फेफड़े पर बल पड़ता है। ठीक है, फेफड़ों पे बल पड़ता है। ध्रुपद गंभीर प्रकृति का गीत है, इसे गाने और फेफड़ों पर इस पे बल पड़ता है इसे गाने के बाद, इसलिए इसे मर्दानी संगीत कहते हैं। अधिकांश प्राचीन ध्रुपदों के चार भाग होते हैं, स्थायी, अंतरा, संचारी, आभोग। इसे मर्दानी गीत के नाम से भी जाना जाता है, ये भी याद रखना। क्वेश्चन नंबर 37 है, षडज ग्राम का ऋषभ किस श्रुति पर स्थापित है? दयावती, रक्तिका, रौद्री या रजनी? श्रुति के ऊपर मैं एक वीडियो लाने वाला हूं, आप सब उसे देखना, आप सबको पसंद आएगा। राइट आंसर बी, रक्तिका। षडज ग्राम का ऋषभ रक्तिका श्रुति पर स्थापित है। वह नाद जिसे हम स्पष्ट रूप से सुन सके, समझ सके, किन्हीं दो नादों के बीच का अंतर बता सके, श्रुति कहलाता है। श्रुतियों की संख्या 22 है। कितनी है? 22 है। क्वेश्चन नंबर 38, मध्यम ग्राम की श्रुतियों का क्रम होगा चार सौ बत्तीस, चार, चार सौ बत्तीस, चार, चार, तीन, दो, चार, तीन, दो, चार, तीन, दो, चार, तीन, चार, दो, चार, तीन, दो, चार, दो, चार, तीन। मध्यम ग्राम का आपको बताना है। सही आंसर सी होगा इसका। मध्यम ग्राम में सातों स्वरों क्रम से चार तीन दो चार तीन चार दो श्रुतियों पर स्थित है। इस ग्राम के पांचवें और छठे स्वर षडज ग्राम के स्वरों से भिन्न है, अन्यथा सभी शेष स्वर समान है। अंत मध्यम ग्राम के सातों स्वर क्रम से इसी प्रकार से चार तीन दो चार तीन चार दो श्रुतियों की दूरी पर स्थित हो गए हैं। ठीक है, तो यही आपको अच्छे से करना है।
क्वेश्चन नंबर 39 है, क्षेत्र काकू का संबंध है, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है ये। सही आंसर है इसका सी, कंठ। क्षेत्र काकू का संबंध कंठ से है। क्षेत्र काकू प्रत्येक व्यक्ति के, स्त्री या पुरुष के अपने कंठ के गुण धर्म से संबंधित है। क्षेत्र शरीर को कहा जाता है, कंठ शरीर का ही अवयव है। भिन्न भिन्न कंठों से नि-, निस्सृत ध्वनि अर्थात स्वरों के प्रभाव में भी भिन्नता अवश्य रहती है। ओके, तो क्षेत्र काकू का संबंध किससे है? कंठ से है। अब देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 40 है, महर्षि भरत के विकृत स्वरों के नाम क्या है? कोमल धैवत, कोमल ऋषभ, काकली निषाद, कोमल गंधार, अंतर्गंधार, काकली निषाद, अंतर्गंधार। सही आंसर इसका सी होगा, अंतर्गंधार और काकली निषाद। भरत ने 7 शुद्ध स्वरों, 2 विकृत जिन्हें उन्होंने साधारण कहा है, अंतर्गंधार और काकली निषाद मानकर कुल 9 स्वर वर्णित किए। उन्होंने अपने शुद्ध स्वर स्थानों की, स्थानों की स्थापना उनकी अंतिम श्रुति पर की। ओके, जैसे कि सा है और सा को 4 श्रुति दी गई है, तो 1 2 3 4, तो यहां स्थापित की है, ठीक है, चौथे पे सा को स्थापित किया है। ओके, क्वेश्चन नंबर 41 है, कर्नाटक संगीत में कितने प्रकार का गंधार है? 1, 2, 3 या 4? कर्नाटक संगीत में कितने प्रकार का गंधार है? राइट आंसर 3 प्रकार का गंधार होता है। कर्नाटक संगीत में 3 प्रकार का गंधार है, पहला शुद्ध ग, दूसरा साधारण ग और तीसरा अंतर्ग। कर्नाटक संगीत में स्वर का सबसे नीचा जो रूप होता है वो शुद्ध होता है और हिंदुस्तानी संगीत में कोमल। कर्नाटक पद्धति में कुल स्वरों को एक से अधिक नाम है, किंतु हिंदुस्तानी संगीत में केवल एक ही नाम है। ठीक है, संगीत परिजात में मिलने वाला शुद्ध सप्तक किसके समान है? काफी, कल्याण, बिलावल या खमाज? सही आंसर ए है काफी। ओके, संगीत परिजात में मिलने वाला शुद्ध सप्तक काफी के समान है। संगीत परिजात 1650 ईस्वी में आहोबल के द्वारा लिखा गया और दीनानाथ ने फारसी में इसका अनुवाद किया है। संगीत परिजात का शुद्ध सप्तक उत्तर भारत के काफी और दक्षिण भारत के खरहर प्रिया के नाम से जाना जाता है। ओके, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43 पे। ध्रुवा गीत का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? बृहदेशी संगीत रत्नाकर, नाट्यशास्त्र, संगीत परिजात। ध्रुवा गीत का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो इसका सही आंसर होगा सी, नाट्यशास्त्र। ओके, ध्रुवा गीत का उल्लेख नाट नाट्यशास्त्र में मिलता है। नाट्यशास्त्र 32वें अध्याय में ध्रुवा गीतों का संबंध वे विवरण है। छंद, पद, वृत्त, विशिष्ट रचना ध्रुवा गीतों के निर्माण में सहयोग देती रही है। क्वेश्चन नंबर 44 है, तानसेन का जन्म कहाँ हुआ था? ईटा, बेहट, आगरा या वृंदावन? एटा, बेहट, आगरा या वृंदावन? सही आंसर बी होगा, बेहट में हुआ था। तानसेन का असली नाम तन्ना मिश्र था और पिता का नाम मकरंद पांडे। अधिकांश विद्वानों के मत अनुसार उनका जन्म 1532 ईस्वी में ग्वालियर के 7 मील दूर बेहट ग्राम में हुआ था। ओके, क्वेश्चन नंबर 45 है, काकू के कितने प्रकार कहे गए हैं? 6, 5, 7 या 4? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ए, 6 कहे गए हैं। काकू के 6 प्रकार कहे गए हैं, जैसे राग काकू, जैसे स्वर काकू, राग काकू, अन्य काकू, अन्य राग काकू, देश काकू, क्षेत्र काकू, यंत्र काकू, ये सब हैं। ठीक है, ध्वनि के उतार चढ़ाव, भाव व्यक्त करना काकू कहलाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 46 है, मारवा ठाट के समान दक्षिण भारतीय मेल है कामवर्धिनी, गमनप्रिया, नट भैरवी, हरि काम्भोजी। मारवा ठाट के समान दक्षिण भारतीय मेल है। सही आंसर होगा इसका बी, गमनप्रिया। मारवा ठाट के समान दक्षिण भारतीय मेल गमनप्रिया है। भातखंडे जी ने व्यकटमुखी ने बहत्तर मेलों में से दस मेल चुनकर उन्हें ठाट नाम दिया और उनका उत्तर भारत के जिन मुख्य दस रागों से साम्य था उन्हें आश्रय राग मानकर ठाटों का नामकरण दिया। मेल या ठाट पर्यायवाची शब्द है। मेल या ठाट या संस्थान पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं आपस में। क्वेश्चन नंबर 47, पंडित भातखंडे के तीव्र मध्यम वाले ठाट कितने हैं? चार, पांच, छह या दस? How many thaths are the three which तीव्र मध्यम maintained by Pandit Bhatkhande? तीव्र मध्यम वाले ठाट कौन कौन से हैं ये बताना है आपको। चार आंसर इसका सही होगा, ठीक है, ए आंसर इसका सही है। पंडित भातखंडे के तीव्र मध्यम वाले चार ठाट हैं। हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में आजकल दस ठाट माने जाते हैं। इन ठाटों में से समस्त राग उत्पन्न माने गए। आधुनिक काल में स्वर्गवासी विष्णु नारायण भातखंडे ने ठाट पद्धति को प्रचार में लाने की कल्पना की और ठाटों की संख्या दस माना सिर्फ, जिनके नाम क्रमशः कल्याण, बिलावल, खमाज, काफी, पूर्वी, मारवा, आसावरी, भैरव, भैरवी तथा तोड़ी है। ठीक है, इनमें से कल्याण, ये देख लीजिए एक बार, इनमें से कल्याण, मारवा, पूर्वी और तोड़ी ठाट ऐसे हैं जो पंडित भातखंडे के तीव्र मध्यम वाले ठाट हैं। क्वेश्चन नंबर 48 है, संगीत बाल बोध किसकी रचना है? मतंग आहोबल, बीडी पलुस्कर या रविंद्रनाथ टैगोर?
सही आंसर है C B D Paluskar. Okay, C answer सही होगा। संगीत बाल बोध पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी की रचना है। पंडित बी डी पलुस्कर का जन्म 18 अगस्त 1872 को बम्बई प्रेसिडेंसी मुंबई के कुरुंदवाड़ बेलगांव में हुआ था। इनके द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या 50 है, जिनमें कुछ प्रमुख हैं संगीत बालबोध, स्वर स्वलाप क्या है स्वलपालाप गायन, संगीत तत्वदर्शन, राग प्रवेश, भजनामृत मृत भजनामृत, लहरी, भक्त प्रेम लहरी, टप्पा गायन, राष्ट्रीय संगीत, महिला संगीत, संगीत बाल प्रकाश। क्वेश्चन नंबर 49 है, कौन सी गीत शैली पूरब व पंजाब अंग से गाई जाती है? ख्याल, तराना, ठुमरी या टप्पा? सही आंसर है इसका सी ठुमरी। ठुमरी गीत शैली पूरब पंजाब अंग से गाई जाती है। यह गीत का वह प्रकार है जिसमें राग की शुद्धता की तुलना में भाव सौंदर्य पर अधिक महत्व दिया जाता है। बनारस, लखनऊ और पंजाब की ठुमरियां विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। क्वेश्चन नंबर 50 है, ध्वनि को बिना खंडित किए एक स्वर से दूसरे स्वर पर जाने को क्या कहते हैं? मीड़, खटका, मुर्की या कण? What is what is said the use to go from on swar to other without breaking tone quality of sound? Is right answer C murki.
ध्वनि को बिना खंडित किए एक स्वर से दूसरे स्वर पर जाने को मीड कहते हैं, ठीक है, मीड होगा इसका आंसर, है ना, मुर्की नहीं होगा, मीड होगा। ओके, मीड लेते समय बीच के स्वरों का इस प्रकार स्पर्श होता है कि वे कि वे अलग अलग सुनाई नहीं पड़ते। उदाहरण, सा से म तक मीड लेते समय बीच के स्वरों का स्पर्श होता है किंतु वे अलग अलग सुनाई पड़ते हैं। ठीक है, मीड दिखाने के लिए स्वरों के ऊपर उल्टा अर्ध चंद्राकार बनाते हैं, जैसे ये देख लीजिए, हम्म, जैसे सा है, मा है, मा से सा जाएंगे तो ऐसे जाएंगे, ठीक है, इस प्रकार से। जैसे केदार में लिया जाता है सा से मा, सा मा मा पा मा प म ध म रे सा, तो इस तरीके से सा से सीधे मा पे गए ना, तो उस तरीके से। 51 है क्वेश्चन नंबर, सप्तक को हम किस अन्य नाम से जानते हैं? स्थान, मेल, संस्थान या ठाट। पूछा जाता है बहुत बार, ये बहुत बार पूछा गया है ये। राइट आंसर ए है, ठीक है। सप्तक को हम स्थान भी कहते हैं और ये तीनों ही संस्थान भी ठाट है, ठाट भी ठाट है और मेल भी ठाट है। सप्तक को हम स्थान नाम से भी जानते हैं। सात शुद्ध स्वरों को क्रमवार समूह को सप्तक कहते हैं। संगीत में केवल तीन सप्तक ही मान्य हैं। इन तीनों सप्तकों को मंद्र सप्तक, मध्य सप्तक, तार सप्तक कहते हैं। लोचन ने राग तरंगिणी में थाट को संस्थान कहा है। थाट को हम मेल भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 है, महाराज संगीत की किस विधा से संबंधित है? कथक, कथकली, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी।
सही आंसर इसका ए, कथक। बिंदादीन महाराज भारतीय शास्त्रीय संगीत नृत्य शैली कथक से के प्रसिद्ध नर्तक थे। वे भगवान कृष्ण के अनन्य भक्त थे। बिंदादीन महाराज कृष्ण को समर्पित करते हुए सैकड़ों गीत लिखे हैं इन्होंने, और यह गीत आज भी गाए जाते हैं और इन पर नृत्य भी किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 53 है, संगीत रत्नाकर में वर्णित दस विधि राग के अंतर्गत कौन सा रूप सम्मिलित नहीं है? भाषा, विभाषा, उपभाषा या अंतर्भाषा? सही आंसर है इसका सी, उपभाषा। संगीत रत्नाकर में वर्णित दस विधि राग वर्गीकरण के अंतर्गत उपभाषा सम्मिलित नहीं है। संगीत रत्नाकर में दो सौ चौसठ रागों को दस वर्गों में वर्गीकृत कर करके दिया गया है, जिसे दस विधि राग वर्गीकरण कहते हैं। यह यही ग्राम राग वर्गीकरण है। क्वेश्चन नंबर 54 है, सोमनाथ ने कौन सा ग्रंथ लिखा? खरमेल कलानिधि, संगीत चंद्रिका, राग विबोध या मानसोल्लास? देखिए, जब एक्सप्लेन भी किया जा रहा है यहाँ पे, इसलिए आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा और कम समय में हम ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं। आप ये मत सोचिए कि हम सिर्फ थर्टी क्वेश्चन कर रहे हैं, हम थर्टी नहीं, कम से कम हंड्रेड क्वेश्चन कर रहे हैं, इससे भी ज़्यादा हम डेढ़ सौ के आसपास क्वेश्चन हम कर रहे हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन में हम चार क्वेश्चन कर रहे हैं, वन ट्वेंटी क्वेश्चन के आसपास हम कर रहे हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन में हम चार क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं। ठीक है, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी। देखिए, राग विबोध। सोमनाथ ने राग विबोध राग लिखा है। सोमनाथ कृत राग विबोध 1609 में पंजाब विवेक पांच विवेक अध्याय हैं। इस ग्रंथ में बा, बाईस श्रुतियों के लिए बाईस पर्दे बांधने का विवरण है। सोमनाथ ने सात शुद्ध और पंद्रह अशुद्ध स्वरों का वर्णन तेईस मेलों के अंतर्गत किया है। इसमें उत्तर भारतीय संगीत के दो चिन्ह विकृत स्वरों के तीव्र तीव्र, तीव्रतर आदि नाम वीणा के दो मेल, विधि शुद्ध मेल एवं मध्य मेल ठाट शब्द रागों के ध्यान राग रागनी भेद प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 है, किस ग्रंथ में राग वर्गीकरण सर्वप्रथम मिलता है? नाट्यशास्त्र, बृहदेशी, संगीत रत्नाकर या स्वरमेल कलानिधि? इसका सही आंसर है राग वर्गीकरण सर्वप्रथम मिलता है बृहदेशी के अंदर। ओके, तो बृहदेशी ग्रंथ में राग वर्गीकरण सर्वप्रथम मिलता है। इसके लेखक मतंग मुनि हैं। इस ग्रंथ के समय के विषय में विद्वानों के कई मत हैं। डॉक्टर राघव, राघवन के विचार मत अनुसार इस रचना को 1825 से 1875 के मध्य का समझा जाना चाहिए। यह 10 अध्यायों का संगीत, ताल तथा वाद्यों का एक ग्रंथ है। इसमें देसी लक्षणम, नादों की उत्पत्ति, श्रुति निर्णय, स्वर्ण निर्माण, अलंकार, गीत या जाति, राग लक्षणम, भाषा लक्षणम और प्रबंध अध्याय का वर्णन मिलता है। क्वेश्चन नंबर 56 है, धमार ताल का विभाग क्या है? नीचे दिया हुआ है, आप अच्छे से देखिए और बताइए। ऑप्शन आपको नीचे दिए गए हैं, कुट आपको नीचे दिए गए हैं। सही आंसर इसका बी है। ठीक है, धमार ताल का विभाग 5 2 3 4 है। धमार ताल में 14 मात्राएं होती हैं। इसमें 4 विभाग, ताली 1 6 और 11 पर तथा खाली 8 पर होती है। यह मृदंग का एक मुख्य ताल है। ओके, इसका जो ठेका है वो आप अच्छे से देख लीजिए। क धी ट धी ट धा आ ग ती ट ती ट ता आ क। ओके, ये इसके बोल हैं। क्वेश्चन नंबर 57, राग एवं तालबद्ध स्वर रचना विशेष कहलाती है। लक्षण गीत, भाव गीत, चतुरंग, सरगम गीत।
सही आंसर डी है, सरगम गीत कहलाएगी। राग एवं तालबद्ध स्वर रचना विशेष सरगम गीत कहलाती है। सरगम गीत के अन्य गीतों की भांति ही स्थायी वे अंतरा होता है, परंतु गीत के बोल नहीं होते। बोल के स्थान पर राग का वाची स्वर संगतियों का गायन किया जाता है, जो ताल में निबद्ध होती है, जिसके गायन से विद्यार्थी के मस्तिष्क में राग का प्रारंभिक स्वरूप स्पष्ट हो जाता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक बार इस क्वेश्चन को और देख लेते हैं। राग एवं तालबद्ध स्वर रचना को विशेष कहला, जो विशेष है, राग तालबद्ध स्वर रचना विशेष कहलाती है, क्या कहलाती है? अब लक्षण गीत में क्या होता है? लक्षण गीत में राग है, हाँ, तालबद्ध भी होता है, स्वर रचना भी होता है। और यहाँ पे भाव गीत देख लीजिए आप, तो भाव गीत जो है आपका वो आपका क्या होता है, ये नहीं होगा, ये तो बिल्कुल ही नहीं है। चतुरंग राग है, तालबद्ध भी है, विशेष है, विशेष नहीं हुआ ये। सरगम गीत विशेष होगा। ठीक है, ये दोनों लक्षण गीत में भी राग होता है, लेकिन राग एवं तालबद्ध हो, हाँ राग में हो तालबद्ध हो, गीत नहीं है इसमें, है ना। अगर इसमें गीत भी मेंशन होता तो इनमें से दूसरा हो सकता था, लेकिन गीत मेंशन नहीं, इसलिए ही सरगम होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 58 है, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? श्यामा शास्त्री, सारंगदेव, पुरंदर दास या त्यागराज? सी आंसर सही है इसका। कर्नाटक संगीत का पितामह पुरंदर दास को कहा जाता है। संत पुरंदर दास चौदह सौ चौरासी से पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी के चतुर्दंडीय संप्रदाय के सुलादी, गीतम आदि की रचना की। रचनाओं की संख्या चार लाख पचहत्तर हजार मानी जाती है। संगीत शिक्षण के प्रारंभिक सरगम और गीतों प्रकारों की रचना इन्होंने की, ऐसा माना जाता है।
तो क्वेश्चन नंबर 59, मणिपुरी नृत्य, मणिपुरी नृत्य शैली की कौन सी विशेषता है? तांडव अंग, लास्य अंग, रामलीला या शांत अभिनय। इंपॉर्टेंट है, ज्यादा इंपॉर्टेंट, जिसको मैं इंपॉर्टेंट लगा रहा हूं ना वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट तो सारे ही हैं, क्वेश्चन पेपर है ये लास्ट टाइम का, तो इंपॉर्टेंट तो सारे ही हैं। सही आंसर इसका सी हैगा। मणिपुरी नृत्य शैली की विशेषता रासलीला है, ठीक है। क्या है? मणिपुरी सीधे संबंधित है रासलीला से। यह नृत्य मुख्यतः हिंदू वैष्णव प्रसंगों पर आधारित होती है, जिसमें राधा और कृष्ण के प्रेम प्रसंग प्र-, प्रमुख हैं। मणिपुरी नृत्य भारत के अन्य नृत्य रूपों से भिन्न है। इसमें शरीर धीमी गति से चलता है, सांकेतिक भव्यता और मनमोहक गति से भुजाएं उंगलियों तक प्रभावित होती है। क्वेश्चन नंबर 60 है, जिस स्वर से राग को ग्रहण करते हैं वह स्वर डैश होता है। अनुस्वर, वादी स्वर, अनुवादी स्वर, ग्रह स्वर। सही आंसर इसका डी होगा, ग्रह स्वर। ग्रहण किया जाता है, सीधे वहां पे बोल दिया गया है, ठीक है। तो जिस स्वर से राग को ग्रहण करते हैं वह स्वर ग्रह स्वर होता है। जाति या राग का प्रारंभिक स्वर ग्रह कहलाता है। जाति, ये याद रखना, जाति अलग से करके पूछा जाएगा जब भी, तो ऐसे करके पूछा जाए। जाति राग का प्रारंभिक स्वर ग्रह कहलाता है, अर्थात जिस स्वर से जाति या राग प्रारंभिक, प्रारंभ किया जाता था उसे उस जाति या राग का ग्रह स्वर कहते हैं। समझे, जाति या राग का प्रारंभिक स्वर ग्रह कहलाता है। अर्थात जिस अर्थात यहां पे अर्थात जिस स्वर से जाति या राग प्रारंभ किया जाता है, जाति या राग प्रारंभ किया जाता है, उसे उस जाति या राग का ग्रह स्वर कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 60 था, जिस स्वर से राग को ग्रहण करते हैं वह स्वर होता है अनुस्वर, वादी स्वर, अनुवादी स्वर, ग्रह स्वर। ये प्रश्न हमने लास्ट टाइम किया था, इसका सही आंसर होगा डी, ग्रह स्वर। देखिए, जिस स्वर से राग को ग्रहण करते हैं वह स्वर ग्रह स्वर होता है। जाति या राग का प्रारंभिक स्वर ग्रह कहलाता है। अर्थात जिस स्वर से जाति या राग प्रारंभ किया जाता था उसे जाति या राग ग्रह स्वर कहते हैं या ग्रह स्वर कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 61, शुद्ध गंधार की आंदोलन संख्या कितनी है? 320, 300, 350, 400। नेट जेआरएफ के लिए मैंने कट ऑफ जो बताया था वो आप अच्छे से जाके देख सकते हैं। और अभी एक, एक दो वीडियो पहले मैंने वो क्लास करवाई थी, बोर्ड पे वो मैंने करवा रखा है। और 2019 से लेके 2023 तक का सबका मैंने उसमें कट ऑफ बताया है और इन दोनों के हिसाब से मैंने इस बार का कट ऑफ कितना जाएगा वो बता रखा है, तो वो जाके भी आप सब देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छा लगेगा, तो आप सब जरूर जाके देखें। देखिए, इसका सही आंसर होगा बी, शुद्ध गंधार की आंदोलन संख्या 300 होती है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 है, स्वर साम्यता के आधार पर राग रागनी वर्गीकरण का सिद्धांत किस विद्वान ने दिया? मोहम्मद रजा, सादिक अली, पंडित भातखंडे, मोहम्मद करम इमाम। और मैं आपको व्हाइट बोर्ड पे सारी चीजें एक एक टॉपिक लेके सारी चीजें थ्योरी में करवाने वाला हूं, ऐसा मैंने सोच रखा है। तो आप सब मुझे बताना ये कितना सही रहेगा, जिससे आप अगर स्कूल के बच्चे हो तो भी होगा, अगर आप टीजीटी पीजीटी कहीं का भी टीजीटी पीजीटी आए, ठीक है, उसमें जो भी टॉपिक है वो थ्योरी के आधार पे करवाया जाएगा। और नेट में जितना भी सिलेबस है वो, ठीक है।
क्योंकि थ्योरी के को लेके मैं सोच रहा हूँ, तो आप सब बताना कैसा रहेगा, सही रहेगा और फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, कोई भी उसका चार्ज नहीं है, कोई भी आपको फीस पे नहीं करना है। ये सब देखिए, इसका सही आंसर होगा ए, ओके, मोहम्मद रजा। स्वर साम्यता के आधार पर राग रागनी वर्गीकरण का सिद्धांत मोहम्मद रजा ने दिया। मोहम्मद रजा ने छह राग और तीस रागनी बताई। मोहम्मद रजा ने राग और रागनी के स्वर समता लाने में चेष्टा की, किंतु केवल स्वर समता पर्याप्त नहीं था। छह राग, छह राग और उसकी तीस रागनियां बताई हैं मोहम्मद रजा ने, ठीक है। तो मैं यही कह रहा था कि सारे टॉपिक मैं उस पर करवाऊंगा, आप सब मुझे बताना कमेंट करके कैसा रहेगा, थ्योरी करवाऊं या नहीं करवाऊं। हालांकि आपको मैं बता दूं कि मेरे जो पॉपुलर जो रहे हैं ना अभी तक के, अभी तक के जो वीडियो क्लास में सबसे पॉपुलर रहा है वो थ्योरी क्लासेस ही रहा है। आप उसे जब आप यूट्यूब पे जाके देखोगे, पॉपुलर पे जाके देखोगे, वीडियोस में जब वीडियोस में जाओगे ना, साइड में एक पॉपुलर का ऑप्शन आता है, उसमें जाके आप जब देखोगे तो आपको दिखेगा पॉपुलर में मेरी जितनी भी चीज़ें चीज़ें हैं, चाहे वो वीणा को लेके है, तबला को लेके है, आपको हारमोनियम को लेके है, या थ्योरी ग्रंथकार, इन सब के बारे में जो मैंने बता रखा है थ्योरी, तो वो आपको अच्छे से, ये तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि टीजीटी के लिए है और ये थ्योरी के साथ है, इसलिए आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी, ठीक है। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत, मतलब कि आ, एक उमंग बनता है वो मेरे लिए फीडबैक। आपको मैं क्या बताऊँ, आपका फीडबैक मुझे बहुत ही तसल्ली देता है, है ना। यूट्यूब पे इतना ज़्यादा तो कुछ नहीं होता क्योंकि मैं पेड क्लास तो नहीं चला रहा, मैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास चला रहा हूँ। फ्री ऑफ क्लास जो क्लास होती है उसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता। आप सोच रहे होगे कि इनकम बहुत ज़्यादा आती होगी या बहुत ऐसा, ऐसा नहीं होता। एक साल डेढ़ साल में इनकम का कुछ होता है, आता है, वरना इतनी जल्दी जल्दी नहीं आता। ओके, तो ये सब कुछ जो है ये एक बहुत टाइम के बाद कुछ होगा तो होगा। अभी तो ये है कि हाँ, कर्म करो, नेकी कर और दरिया में डाल, तो यही चीज़ है बस। 63 मूल स्वर के पूर्व में लगने वाले स्वर को क्या कहते हैं? अणुकण, पूर्व लग्न कण, पूर्व कण, अनुलग्न कण।
मूल स्वर से पूर्व में लगने वाले स्वर को क्या कहेंगे? तो बी होगा मूल स्वर से पूर्व में लगने वाले स्वर को पूर्व लग्न कर्ण कहते हैं। अंत कर्ण स्वर को मूल स्वर की बाईं ओर लिखा जाता है, जैसे ग, ठीक है। कर्ण स्वर मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, पूर्व लग्न कर्ण और अनुलग्न कर्ण, ठीक है ना। एक तो होगा मतलब कि जैसे ग से रे लग रहा है, हाँ, एक होता है कि ग पे प का कर्ण है, हाँ, इस तरीके से भी होता है। दो मिनट, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 है, संगीत रत्नाकर के किस अध्याय में वाग्यकार के गुणों का विवेचन किया गया है? विवेक अध्याय, प्रकरण अध्याय, प्रबंध अध्याय, स्वरगताध्याय। एक मेरा और चैनल है, वहां पे भी आप विजिट करके देख सकते हैं, वहां पे मेरे सॉन्ग्स हैं, वो महेश राय के नाम से है, ठीक है ना, महेश राय के नाम से है वो। आ, ये जो आप चैनल देख रहे हो वो singer Mahesh Rai के नाम से है, ठीक है। तो दोनों मेरे चैनल है, वहाँ पे राग से रिलेटेड आपको चीज़ें मिल जाएंगी और अलग अलग तरह की चीज़ें, मेरे सॉन्ग्स मिल जाएंगे और जो भी ब्लॉगिंग व्लॉगिंग है छोटा मोटा वो सब मिलेगा आपको। तो इसका बी आंसर सही होगा। संगीत रत्नाकर के प्रकीर्ण अध्याय, दो मिनट, प्रकीर्ण अध्याय में वाग्यकार के गुणों का विवेचन किया गया है। सारंगदेव ने लिखा है कि वाग्यकार वह है जो स्वयं कविता बनाकर और उसे स्वर वाद्य करने में निपुण हो। वाग्यकार के तीन भेद हैं, उत्तम, मध्यम, अधम। संगीत रत्नाकर के सात अध्याय हैं जिन्हें हम सप्त अध्याय कहते हैं। प्रकीर्ण अध्याय का स्थान सप्त अध्याय में तीसरा है। इसी अध्याय में वाग्यकार के गुण दोषों अलावा कुतुब, गमक, रागलाप्ति के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर 65 है, झपताल को कर्नाटक ताल शैली में कैसे बदलेंगे? आपको नीचे ऑप्शन दिया गया है, बताइए। झपताल को कर्नाटक संगीत ताल में कैसे बदलेंगे?
सही आंसर इसका सी होगा। ठीक है, झपताल को कर्नाटक ताल शैली में बदलने पर इस तरीके से होगा। अंत इस झपताल 10 मात्रा की होती है और आपका इसको क्या कहेंगे, इसे क्या लघु, लघु कहते हैं ना इसे, सॉरी ये मैं भी अभी दिमाग से में निकल गया है। इसको 4 कहेंगे, इसको 1 कहेंगे, मात्रा होगा और इस प्रकार से 2 5 3 10 हो जाएंगे टोटल। ठीक है ना, इसे, इसे कहते हैं अनुद्रुत, इसे कहते हैं द्रुत। थोड़ा सा मेरे माइंड से स्किप हो गया है अभी ये चीज। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 66 है, निम्नलिखित में से किस संज्ञा का प्रयोग समय मापन की इकाई के लिए होता है? ताल, लय, मात्रा, छंद। राइट आंसर सी है इसका, मात्रा। मात्रा का प्रयोग समा, मात्रा का प्रयोग समय मापन की इकाई के लिए होता है। गायन वादन करने में जो समय लगता है उसे मापने की इकाई को मात्रा कहते हैं। देखो, गायन और वादन करने में जो समय लगता है ना, गायन वादन करने में जो समय लगता है उसके, उसे मापने की इकाई को मात्रा कहते हैं। इसका परिभाषित शब्द लघु है। मात्रा की लंबाई के आधार पर लय के प्रकार बनते हैं। ओके, देखिए क्वेश्चन नंबर 67 है, गमक का प्रयोग किस गायन शैली में सर्वाधिक किया जाता है? Mostly in which style gamak is used. गमक का प्रयोग किस गायन शैली में सबसे ज्यादा किया जाता है? आपके ऑप्शन है ख्याल, टप्पा, ध्रुपद धमार या ठुमरी। इसका सही आंसर होगा सी, ध्रुपद एंड धमार। गमक का प्रयोग ध्रुपद धमार गायन शैली में सर्वाधिक किया जाता है। हिंदुस्तानी संगीत में ही ध्रुपद गायन में गमक का प्रयोग बहुत होता है। नोमतुम के आलाप में भी अंतिम भाग में द्रुत लय और गमक युक्त ताने ली जाती है। ओके, चलिए आगे। पंडित नारायण मोरेश्वर खरे ने कितने अंग में रागांग को रागांक को विभाजित किया? 10, 20, 30 या 40? सही आंसर इसका सी है, 30 में किया था, आपको अच्छे से पता है। राग में अपनी पहचान की एक विशेष स्वर संगति होती है, यह रागांक होती है तथा इन्हें ध्वनि विशेष या राग काकू भी कहा गया है। आधुनिक युग में विष्णु दिगंबर पलुस्कर के शिष्य में नारायण मोरेश्वर खरे ने रागांक वर्गीकरण पर विशेष विचार किया और मुख्य 30 राग कहे, ये रागांक कहलाए। हम्म, अब देखिए रागांक कौन कौन से हैं वो मैं आपको बता देता हूं, कौन कौन से राग कहलाते हैं। कल्याण, बिलावल, खमाज, भैरवी, काफी, मारवा, तोड़ी, पूर्वी, आसावरी, भैरवी, सारंग, ललित, भीमपलासी, श्री, विभास, पीलू, सोरठ, केदार, नट, कान्हड़ा, बागेश्वरी, शंकरा, हिंडोल, आसा, मल्हार, आस, आसा, मल्हार, भूपाली, कामोद, भटियार, बिहाग, दुर्गा। ठीक है, ये 30 के 30 हैं, जिसमें से आपका जो कल्याण हो गया, बिलावल हो गया, खमाज हो गया, भैरव हो गया, काफी हो गया, मारवा, तोड़ी, पूर्वी, है ना, और आसावरी, भैरवी, ये तो आपके 10 हो गए, आपके ठाटी हो गई, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 ठाट हो गए। उसके बाद सारंग, ललित, भीमपलास, श्री, विभास, पीलू, सौरठ, केदार, नट, का-, कान्हड़ा, बागेश्वरी, सा-, शंकरा, हिंडोल, आसा, मल्हार, भोपाली, कामोद, भटियार, बिहाग और दुर्गा, ये आपके हो गए। आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि आप इन 30 रागों को जरूर कर लें। अगर आपका राग जो अगर वीक भी है, आपका राग का जो पार्ट है वो वीक भी है अगर, तो भी आप अगर आप क्योंकि आपने तो प्रभाकर कर रखा होगा 6 साल का, और उसके या तो आपने बी म्यूज़ किया होगा, एम म्यूज़ किया होगा ना, तो अगर आपने ये सब कर रखा है तो अगर आपकी राग आपने कम भी कर रखे हैं तो भी आपको ये राग कम से कम 30 जरूर आने चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि ये जड़ है पूरी-, पूरा। पहले तो आपको ठाट करना है, जो ठाट वाले राग हैं उस पर पकड़ बनाइए, then उसके बाद आपको ये और जो है ये राग 30 के 30, उसमें से 10 निकाल के जो ये 20 बचेंगे आपके, फिर उस पर आपको ध्यान देना है, है ना। ये 30 राग अच्छे से आप कर लीजिए, क्योंकि आपको फिर अच्छे से समझ में आ जाएगी चीज़ें, आपको करने में आसानी होगी, किसी चीज़ को समझने में आसानी होगी, ठीक है ना। आपका माइंड खुद बताएगा कि ये क्वेश्चन का आंसर ये होगा, को, कोई मतलब कि, अ, राग का कोई <clears throat> सुरावली दे दी गई है ना, आरोह पूछ गया, पूछा गया या अवरोह पूछ दिया गया या पकड़ पूछ दिया गया, वो इनमें से नहीं भी है तो आप, आप ऑटोमेटिक उसे कनेक्ट करोगे। आपका माइंड मतलब कि इस ठाट से है तो इसका वादी संवादी ऐसा है, उसका अपने आप आपको पता चलेगा कि उसमें से 2-3 राग ऐसे होंगे जो आपको बहुत अच्छे से आपने किए होंगे, या उसका आप कुछ जानते होंगे, या तो आप कोमल जानते होंगे या आप शुद्ध जानते होंगे उसका, उसमें विकृत स्वर कौन कौन से लगते हैं ये, या उसका चलन जानते होंगे, है ना। तो ज़्यादातर ऐसा ही होता है, या तो उसका आगे वाला व्यक्ति चलन जानता होता है, या तो उसका क्या जानता होता है, विकृत स्वर जानता होगा, उसका विकृत स्वर, और विकृत नहीं लग रहा तो किस तरीके से उसका चलन है वो जानता होगा। हम्म, तो इसी तरीके से लोग, ज़्यादातर लोग इसी तरीके से रागों में के जो स्वर मतलब कि जो आते हैं, क्वेश्चन आते हैं, उसको पकड़ने का यही तरीका होता है, ठीक है ना। या तो आपको आपने अच्छे से वो आपका चॉइस राग रहा हो तो आपको बिल्कुल पकड़ लोगे, वरना दूसरा तरीका ये एक समझने का तरीका है, ये भी आपका सब, ये नहीं है कि पूरी तरीके से आप समझ ही जाओगे, ये सेवेंटी परसेंट ऐसे समझ पाओगे, ठीक है। और आपको राग को थोड़ा गा, हर राग को थोड़ा बहुत आप गाना चाहिए आपको, आरो अवरो पकड़ इस थोड़ा सा अलाप, तो आपको ना वो माइंड में रहेगा ना, तो ऑटोमेटिक आप पकड़ लोगे उसे। वरना सबसे ज्यादा जो लोग गलती करते हैं ना वो राग के प्रश्न में करते हैं। आप खुद ही सोच के देख लो, सबसे ज्यादा आपने जो गलती की होगी ना वो राग के प्रश्न में आपने गलती की होगी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। पश्चात संगीत में माइनर स्केल किस भारतीय थाट को दर्शाता है? बिलावल, आसावरी, कल्याण या Bhairavi? Which Indian scale is represented by minor scale in western music? Bilawal, Asavari, Kalyan and Bhairavi. Right answer is B, Asavari. Okay, कोई भी प्रॉब्लम होती है मेरी तरफ से तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताया करें, फीडबैक में जरूर बताया करें, आपको अच्छा लग रहा है वो भी बताया करें, ठीक है। पचास, पश्चात, पश्चात संगीत में माइनर स्केल आसावरी भारतीय थाट को दर्शाता है। जब किसी भी मेजर स्वरांतर को एक सेमीटोन कम कर देते हैं तो वह माइनर स्वरांतर कहलाता है, क्योंकि इस स्केल में सी सा से तृतीय स्वर का अंतर माइनर होता है। अंत इस स्केल को माइनर स्केल कहते हैं। पश्चात संगीत में मेजर स्केल बिलावल भारतीय थाट को दर्शाता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, कर्नाटक संगीत का काकली निषादम एन यू हिंदुस्तानी संगीत में किस नाम से जाना जाता है? शुद्ध धैवत, कोमल धैवत, कोमल निषाद, शुद्ध निषाद। Right answer is Karnataka संगीत में काकली निषाद को हिंदुस्तानी संगीत में किससे नाम जाना जाता है?
शुद्ध निषाद के नाम से जाना जाता है। ओके, चलिए इसको अच्छे से हम एक्सप्लेन करके देख लेते हैं। ठीक है, डी है कर्नाटक संगीत का काकली निषाद हिंदुस्तानी संगीत में शुद्ध निषाद के नाम से जाना जाता है। सप्तक के बारह स्वरों को देख, देखने पर पता चलता है कि कर्नाटक की पद्धति का शुद्ध रे और ध हमारी उत्तरी संगीत पद्धति के कोमल रे ध के समान है तथा हमारे शुद्ध रे ध उसके शुद्ध गनी के समान है। ठीक है, फिर से एक बार देख लीजिए, बारह सप्तक देखते हैं हम। कर्नाटक पद्धति में जो शुद्ध रेधा है, ये रेधा को आपको कैसे याद रखना है, रेधा भैरव में लगता है ना रेधा, हम्म, ऐसे याद रखो, है ना। शुद्ध रेधा जो हमारी उत्तरी संगीत पद्धति में कोमल रेधे के समान है। और क्या किसमें लगता है, कैसा कौन, कौन सा विकृत लगता है ना ये दोनों उसमें भैरव में, तो इस तरीके से याद रखो। जो कर्नाटक संगीत में शुद्ध है ना रेधा, वो हमारे हिंदुस्तानी संगीत में क्या हो जाएगा, कोमल में लग जाएगा रेधा, है ना। तो इसको इंडिकेट करो भैरव से। तथा हमारे शुद्ध रेधा जो है वो गनी शुद्ध के समान है, सीधे एक स्वर छलांग लगा देते हैं। जो शुद्ध रेधा है वहां के वो गनी शुद्ध के समान है। चलिए आगे, क्वेश्चन नंबर है 71, गज झंपा ताल की कितनी मात्राएं हैं, 14, 15, 16 या 17। देखिए मैं पूरी कोशिश करता हूं आपको अच्छे से समझा समझा के मैं सारे प्रश्न करवाऊं। देखिए पहले के भी मैंने सारे प्रश्न करवा रखे हैं। अगर आप यूपी टीजीटी पीजीटी का एग्जाम के लिए आपने फॉर्म भरा है ना और आपने मिस किया इन सब चीज़ों को तो गलत है, बिल्कुल गलत है मेरे हिसाब से, क्योंकि सारे क्वेश्चन पेपर मैंने करवा रखे हैं, सारे के सारे। यूपी टीजीटी पीजीटी को लेके आप पहले के उस पे प्ले स्टोर पे प्ले लिस्ट पे जाइए आप और वहाँ पे देखिए सारे क्वेश्चन पेपर आपको मिलेंगे सब के सब, और वो सबसे पहले आपको करने हैं। थ्योरी, सारे क्वेश्चन पेपर, प्रैक्टिस सेट, ये सब आपको करने हैं। Is right answer B 15। राज झंपा, गज झंपा है ये, ठीक है, राज नहीं है। गज झंपा ताल में 15 मात्राएं होती हैं, विभाग 4 होते हैं, 1 5 12 पर ताली और 9 पर खाली होती है। यह मृदंग की एक अप्रचलित ताल है। मृदंग की क्या है, एक अप्रचलित ताल है। यह ध्रुपद अंग की गायकी शैली के साथ संगत करने की एक उप, एक उपयुक्त ताल है। ये लाल नहीं है, ताल है। ओके, चलिए आगे। कहीं कहीं पे कुछ चीजें मिस्टेक होती है, प्रिंट में मिस्टेक हो जाता है, तो वो भी आपको याद रखना है, है ना। देखिए आप क्वेश्चन नंबर 72 है, विष्णु दिगंबर स्वरलिपि पद्धति में तार सप्तक के लिए चिन्ह है कौन सा? जो तार सप्तक के लिए कौन सा चिन्ह इसमें कहलाएगा? चारों देखिए अच्छे से और बताइए।
केवीएस का आ ही गया है रिजल्ट, आपने अच्छे से देख भी लिया होगा। बहुत सारी जगह से, बहुत सारी जगह से अभी रिक्वायरमेंट आने वाली है, तो आप वहां से भर सकते हैं। देखो यूपी से तो आई हुई है और यूपी से फिर आने वाली है, है ना, एलटी के लिए भी आने वाली है, है ना, और बिहार से आने वाली है, ठीक है, बिहार से आने वाली है। और बिहार से जब पोस्ट आएगी तो इतनी आएगी आप हैरान हो जाओगे, ठीक है ना। बिहार से जब पोस्ट आएगी इतनी आएगी पोस्ट कि आप हैरान हो जाओगे। एमपी से देखिए कितनी पोस्टें आ रही है ना, एमपी से पोस्ट आ रही है। इसके अलावा दूसरी जगह से हरियाणा से पोस्ट आ रही है, बहुत जगह से, हर राज्य से, मतलब कि इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा, संगीत की वैल्यू बढ़ी है पहले से। सही आंसर सी होगा इसका। विष्णु दिगंबर स्वरलिपि पद्धति में तार सप्तक के चिन्ह स्वरों के ऊपर खड़ी रेखा लगाते हैं, जैसे सारे गम, इस तरीके से लगाएंगे, है ना। जैसे हम तीव्र का प्रयोग करते हैं ना, वैसे इसमें तार सप्तक में प्रयोग किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 73 है, किराना घराने के प्रसिद्ध गायक कौन थे? Who was the famous singer of Kirana Gharana? Gange Khuda Bakhsh, Haddu Khan, Bade Mohammad Khan, Abdul Karim Khan. और कम से कम आप एक वीडियो को, एक जो वीडियो क्लास हुई है उसको आपको दो बार देखना है, ठीक है ना, दो बार देखना है। कब कब देखना है? कम से कम एक हफ्ते के बाद देखो, एक, एक बार देख ली वीडियो, उसके बाद एक हफ्ते के बाद फिर से उसे देखो, ताकि आपको याद कितना रहा है, है ना, आप अपने आप को एक बार जज भी कर पाओगे उसके बाद। देखिए इसका सही आंसर है डी, अब्दुल करीम खां। किराना घराने के प्रसिद्ध गायक अब्दुल करीम खां थे। सहारनपुर के निकट किराना घराना, किराना नामक स्थान से इस घराने की उत्पत्ति हुई। इस घराने की नींव डालने वाले सादिक अली के पुत्र हद्दू खां दामाद बीनकार बंदे अली खां थे, ठीक है, सादिक अली खां के पुत्र हद्दू खां, ठीक है ना, ये होगा हद्दू खां, ठीक है। यहाँ पे गायक पूछा गया है, इसलिए यहाँ पे क्या पूछा गया है देखो, यहाँ पे प्रसिद्ध गायक पूछा गया है, ठीक है ना, इसलिए ये आंसर को सही माना गया है। हम्म, किराना घराने के प्रसिद्ध जो गायक है अब्दुल करीम खां है किराना घराने के, हाँ, और इसकी, इसकी जो नींव डालने वाले हैं, अगर आप इसकी सही कर देते तो फिर प्रॉब्लम हो जाती। नींव डालने वाले सादिक अली खां के पुत्र हद्दू खां दामाद बीनकार बंदे अली खां थे। ओके, चलिए आगे।
पंडित विष्णु दिगंबर स्वरलिपि पद्धति में मंद्र सप्तक के लिए क्या चिन्ह है? स्वर के ऊपर बिंदी सा, स्वर के नीचे बिंदी सा, स्वर के ऊपर खड़ी रेखा और स्वर के नीचे पड़ी रेखा, खड़ी पड़ी जो भी है। देखिए इसका सही आंसर होगा, मंद्र के लिए पूछा गया है तो ये आंसर इसका सही होगा, ठीक है। जो उत्तर संगीत में, उत्तर भारतीय संगीत में जिसे तार सप्तक में का चिन्ह जो होता है, इसमें मंद्र सप्तक का कहलाता है, ठीक है। अब देखिए इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए क्या है, पंडित विष्णु दिगंबर स्वरलिपि पद्धति में मंद्र सप्तक के लिए जो स्वर, स्वर के नीचे बिंदु या स्वर के नीचे पड़ी रेखा लगाते हैं। नहीं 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 नहीं, पंडित विष्णु दिगंबर स्वरलिपि पद्धति में मंद्र सप्तक के लिए स्वर के नीचे बिंदु या स्वर के नीचे पड़ी रेखा लगाते हैं। मुझे लगता है ये गलत, इन्होंने ये गलत मुझे लग रहा है, है ना। देखिए ये जो प्रश्न है ना, प्रश्न तो मैंने जो आपको बताया है वही सही है, ये आपको ये गलत दे रखा है, ठीक है ना। स्वर के जो मंद्र सप्तक के लिए विष्णु दिगंबर स्वरलिपि पद्धति में जो चिन्ह होता है वो स्वर के ऊपर होता है, ठीक है ना। मंद्र सप्तक ये होता है, है ना, विष्णु दिगंबर पलुस्कर में। ये इन्होंने भातखंडे के अनुसार यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है, प्रिंटेड प्रिंट में गलती हुआ है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 75 है, पंडित आहोबल द्वारा रचित ग्रंथ संगीत परिजात कब लिखा गया? 609, 635, 650, 667, 1667, सॉरी 1609, 1635, 1650, 1667। सही आंसर इसका सी है, 1650। पंडित आहोबल द्वारा रचित ग्रंथ परिजात 1650 में लिखा गया। यह मध्य युग का सबसे महत्वपूर्ण एवं विस्तृत ग्रंथ है। इसका शुद्ध सप्तक वर्तमान काफी के समान था। गणित के माध्यम से वीणा पर स्वरों की स्थापना करना इस ग्रंथ की महत्वपूर्ण कार्य है। ओके, क्वेश्चन नंबर 76 है, नाट्यशास्त्र में वाद्यों के लिए किस शब्द का प्रयोग हुआ है? कुतुब, पटह, अघोत या घट। Which term is used for vadya in Natyashastra? इसका जो सही आंसर है वो है सी, अघोत, आतोग। ठीक है, नाट्यशास्त्र में वाद्यों के लिए अघोत, आतोग शब्द का प्रयोग हुआ है। भरत रचित नाट्यशास्त्र भारत का प्रथम वे प्राचीनतम संगीत संबंधित ग्रंथ है। इस ग्रंथ में 36 अध्याय हैं। इस ग्रंथ में नाट्य, नृत्य, गीत, वाद्य इत्यादि का विस्तृत परिचय दिया गया है। पठा एक अति प्रचलित वाद्य है। क्वेश्चन नंबर 77 है, पंडित भीमसेन जोशी किस घराने से संबंधित हैं? To which gharana Pandit Bhimsen Joshi belonged? Punjab, Delhi, Kirana, Gwalior. सही आंसर इसका सी है, किराना घराने से संबंधित है भीमसेन जोशी जी। ठीक है, पंडित भीमसेन जोशी किराना घराने से संबंधित है। इस घराने का उद्गम बीनकार उस्ताद बंदे अली खां से माना जाता है। किराना घराने में, में अधिक ऊंचे स्वर से अति विलंबित लय में गाने की परंपरा है। अधिक ऊंचे स्वर से अति विलंबित तक गाने की परंपरा है। सोच लो कैसा घराना, बड़ा, बड़ा भयंकर घराना है। ठीक है ना। इसमें यह लय की अपेक्षा स्वर पर अधिक बल दिया जाता है और विलंबित ख्याल अधिकतर एक ताल में गाए जाते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 78 है, त्रिवट में क्या नहीं होता? What is not used in trivat? सार्थक बोल, तराने के बोल, या सरगम, या तबला या पखावज के बोल। ऐसे प्रश्न बहुत आते हैं। चतुरंग और त्रिवट में से एक प्रश्न तो हर एग्जाम में आ ही जाता है। ठीक है, मैं जब आपको कोई चीज़ करवा रहा होता हूँ ना, सिर्फ एक चीज़ को लेके नहीं करवाता, हर चीज़ को लेके बताता हूँ। देखिए इसका सही आंसर है सी, सरगम। त्रिवट में सरगम नहीं होता। किसी तराने में जब पखावज या मृदंग के बोलों का मिश्रण किया जाता है तो इसे त्रिवट कहा जाता है। त्रिवट तीन ताल कहरवा ताल में होता है। दो मिनट। तो इसमें भी मुझे मिस्टेक लग रहा है, इसमें जो होना चाहिए इन्होंने सी को माना है सरगम, लेकिन सी मुझे नहीं लग रहा। तो अब भी देखना, इसमें सी नहीं है मेरे त्रिवट में तराने के बोल का प्रयोग नहीं किया जाता, ठीक है ना। तो ये होगा, यहाँ पे है त्रिवट में सरगम नहीं होता, नहीं सरगम होता है त्रिवट में, ठीक है, त्रिवट में सरगम होता है, ठीक है। किसी तराने में जब पखावज या मृदंग के बोलों का मिश्रण किया जाता है तो इसे त्रिवट कहा जाता है। त्रिवट तीन, अ, अ, तीन ताल कहरवा में होता है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हम सही मानेंगे बी मानेंगे, ओके। चलिए आगे चलते हैं। देखिए यही मैं आपको बता रहा हूँ कि कुछ लोग ये भी सोचते हैं जो कि एक प्रश्न गलत हुआ तो फिर सभी गलत होगा, नहीं ऐसा नहीं होता, हर जगह पे एक, एक दो प्रश्न गलत होते हैं। जो क्वेश्चन पेपर DSSSB लाती है, UPTGT लाती है, उसमें से भी दो तीन प्रश्न गलत निकल जाते हैं। नेट जो लाता है उसमें से भी दो तीन प्रश्न गलत निकल जाते हैं। तो हर जगह पे गलती होता है, कोई भी परिपूर्ण नहीं होता। तो क्वेश्चन पेपर बनाने वाला गलत हो सकता है, या जिसने टाइपिंग की हो टाइपिंग में मिस्टेक हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। बस आपको अलर्ट रहना है कि हाँ हमने ये पढ़ा है तो ये चीज़ सही होगा, ओके। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 79 है, भरत की अचल वीणा का तेरहवीं श्रुति का नाम क्या है? मंद्रा, संदीपनी, वर्जिका या मार्जनी? तो इसका सही आंसर होगा डी, मार्जनी। ओके, भरत की अचल वीणा का तेरहवीं श्रुति का नाम मार्जनी है। उनमें मंद्रा का स्थान तीसरा, संदीपनी का सत्रहवां, वर्जिका का दसवां स्थान है। भरत ने अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र के अट्ठाईसवें अध्याय में श्रुति, ग्राम, मूर्छना, ग्रह, अंश, न्यास, स्वर तथा वाद्य यंत्रों के चार भेद, लक्षण, त्रिविधि, प्रयोग, प्रयोग विधि तथा स्वर आदि का वर्णन किया है। ओके, देखिए क्या है अब क्वेश्चन नंबर 80 है, कोमल गंधार के साथ तीव्र मध्यम का स्पर्श किस राग में लिया जाता है? मारू बिहाग, मधुवंती, मुल्तानी या पूर्वी? कोमल गंधार के साथ तीव्र मध्यम का स्पर्श लिया जा रहा है, ठीक है। और ये जो है ना, ये चारों मारू बिहाग, मधुबंती, मुल्तानी और पूर्वी, ये चारों आपको आश्चर्य लगेगा, ये नेट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट राग है, ठीक है, नेट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए इसका सही आंसर है बी, मधुवंती। कोमल गंधार के साथ तीव्र मध्यम का स्पर्श मधुवंती राग में लिया जाता है। यह राग आधुनिक समय का अत्यंत श्रुति मधुर तथा कर्णप्रिय राग है। इस राग के विषय में ऐसा माना जाता है कि यह मुल्तानी राग में रेधा शुद्ध करने पर इसका निर्णय होता है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 81 है, किस गायन शैली में विशेष यप से बंदिश की विभिन्न लयकारी प्रदर्शित की जाती है? ख्याल, ठुमरी, टप्पा या ध्रुपद? इसका सही आंसर है डी, ध्रुपद। देखिए क्या पूछा गया है, पहले ये देखिए, किस गायन शैली में विशेष यप के बंदिश की विभिन्न लयकारी प्रदर्शित की जाती है? तो ध्रुपद, ध्रुपद गायन शैली में विशेष रूप से बंदिश की विभिन्न लयकारी प्रदर्शित की जाती है। ध्रुपद गंभीर प्रकृति का गीत है, इसे गाने में कंठ और फेफड़े का बल पड़ता है, फेफड़े पर ज्यादा बल पड़ता है, इसलिए इसे मर्दाना संगीत भी कहते हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा लयकारी की बात अगर जहां पे आ जाए तो आप सीधे ध्रुपद की बात कर दोगे वहां पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 82, श्रीनिवास की वीणा के तार पर शुद्ध मध्यम कितने इंच पर स्थापित है? 27 इंच, 30 इंच, 28 इंच या 32 इंच? अब देखिए इसका सही आंसर होगा A. Okay, A is right answer, 27 inch. Srinivas की वीणा के तार पर शुद्ध मध्यम 27 इंच पर स्थापित है। उन्होंने मेरू और तार सा के बीच के भाग को जो 18 इंच लंबा है, जो बराबर भागों में विभाजित किया और बिल्कुल बीच में मध्यम स्वर की स्थापना की, इसलिए मध्यम घुड़त से 18 प्लस अठारह बटे दो सत्ताईस की दूरी पर हुआ। पंडित आहवल ने संगीत परिजात नामक ग्रंथ ग्रंथ में वीणा के 36 खुले तार पर 12 स्वरों की स्थापना की और प्रत्येक स्वर के तार की लंबाई निकाली, किंतु उनका वर्णन कई स्थानों पर अस्पष्ट साबित हुआ है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 है, ख्याल के किस घराने में नोमतोम का आलाप किया जाता है? ग्वालियर, आगरा, किराना या जयपुर घराना? देखिए इसका सही आंसर होगा बी, आगरा घराना। ठीक है, ख्याल के आगरा आगरा घराने में नोमतोम का आलाप किया जाता है। आगरा घराने में जबड़े का अधिक प्रयोग होता है। ख्याल के अतिरिक्त ध्रुपद, धमाल और ठुमरी में प्रवीणता होती है। मुझे जयपुर लग रहा था लेकिन आगरा है इसका सही आंसर। ओके, क्वेश्चन नंबर 84 है, लक्षण गीत रचने वाले वज्ञकार हैं पंडित भातखंडे, आचार्य बृहस्पति, भरत मुनि, सारंगदेव। देखो इसमें दो बात तो साबित हो गई है कि वो वज्ञकार भी हैं, लक्षण गीत रचने वाले जो हैं वो तो हैं ही, साथ में वज्ञकार भी हैं। देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ए, पंडित भातखंडे। पंडित भातखंडे लक्षण गीत रचने वाले वज्ञकार हैं, जिसे गीत में अपने राग का पूरा लक्षण हो वो लक्षण गीत कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे। क्वेश्चन नंबर 85 है, परमेल प्रवेशक राग पहचानिए, पूर्वी, भैरवी, मुल्तानी या मारू बिहाग। सही आंसर इसका सी होगा। ओके, मुल्तानी। परमेल प्रवेशक राग मुल्तानी राग है। कारण यह है कि यह दिन के तीसरे पहल का अंतिम राग है। यह तोड़ी जन्य राग है और यह तोड़ी के बाद मारवा, पूर्वी भैरव थाट में प्रवेश कराता है। इसमें कोमल गंधार के साथ साथ कोमल रे और ध भी कोमल प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 86 है, उस्ताद अब्दुल करीम खां का संबंध किस घराने से था? ग्वालियर घराना, किराना घराना, जयपुर घराना, अतरौली घराना। अभी अभी मैंने इस प्रश्न को बताया है अब्दुल करीम खां के बारे में भी 10 प्रश्न पहले।
देखिए इसका सही आंसर होगा बी, किराना घराने से है। उस्ताद अब्दुल करीम खां का संबंध किराना घराने से था। सहारनपुर के निकट किराना घराना नामक स्थान से इस घराने की उत्पत्ति हुई। इस घराने में ठुमरी गायकी का विशेष स्थान है। इसकी ठुमरी गायकी का विशेष स्थान है, ये भी याद रखना। इसकी गायकी मुख्यतः तत् अंग के अर्थात बीन अंग की है। क्वेश्चन नंबर 87 है, काफी ठाट के राग को पहचानिए, जौनपुरी, भीमपलासी, मालकोश या सारंग। देखिए इसका सही आंसर होगा बी, भीमपलासी। ओके, भीमपलासी राग का जन्म काफी ठाट से माना जाता है। इसमें गंधार और निषाद दोनों कोमल लगते हैं। हाँ, इसमें वादी मध्यम और संवादी षडज माना जाता है। अब जौनपुरी जो है वो आसावरी ठाट से है, मालकोश भैरवी ठाट से है, याद रखना। मालकोश जो है ये बहुत पूछा जाता है मालकोश के बारे में, भैरवी ठाट से है, उत्पन्न राग माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 88 है, संगीत रत्नाकर के किस अध्याय में सारंगदेव ने गमक का वर्णन किया है? पांचवें, चौथे, दूसरे या तीसरे? इसका जो सही आंसर है वो है डी। संगीत रत्नाकर के तीसरे अध्याय में सारंगदेव ने गमक का वर्णन किया है, तीसरे अध्याय में। ओके, जिसे प्रकीर्ण अध्याय कहते हैं। इन्हें 15 प्रकार की गमक का उल्लेख किया है। इस ग्रंथ को दक्षिण भारत और उत्तरी भारत दोनों विधान एक प्रामाणिक ग्रंथ के रूप में माना जाता है। दोनों ही, दक्षिण और उत्तर दोनों में ही इसे बहुत अच्छा ग्रंथ माना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 है, ब्रह्मा ताल का प्रयोग किस घराने शैली में किया जाता है? टप्पा, ध्रुपद, ख्याल या चतुरंग? In which style, in which singing style Brahmatal is used?
Right answer is B Dhrupad. बड़ा ही डिफरेंट प्रश्न है और ये पूछ सकते हैं। हम्म, ध्रुपद इसका सही आंसर होगा। ब्रह्मताल का प्रयोग ध्रुपद गायन शैली में किया जाता है। यह एक अप्रचलित ताल है। ब्रह्मताल में 28 मात्रा होती हैं, 14 विभाग होते हैं और एक सा, एक पाँच सात ग्यारह तेरह पंद्रह उन्नीस इक्कीस तेईस पच्चीस मात्रा पर ताली और 3 9 17 27 पर खाली होता है। ठीक है, देखिए इसमें ना किस तरीके से चल रहा है, जो 2 से डिवाइड ना हो। ठीक है, ताली, ताली को आप कैसे करोगे जो 2 से डिवाइड ना हो। 1 2 से डिवाइड नहीं, 5 2 से डिवाइड नहीं, 7 2 से डिवाइड नहीं, 11 2 से डिवाइड नहीं, 13 2 से डिवाइड नहीं, 15 2 से डिवाइड नहीं, 19 से 2 से डिवाइड नहीं, 21 2 से डिवाइड नहीं, 23 2 से डिवाइड, डिवाइड, डिवाइड नहीं, 25 2 से डिवाइड नहीं। ठीक है, इस तरीके से 1 5 7 11 13 15 19 21 23 और 25। अब देखिए इसमें मैं एक चीज और बता दूं, यहाँ पे जो एक तो यहाँ पे डिसेंडिंग होता है ना, तो उसमें एक तो आपका हो गया ना, जैसे एक जो 2 से मल्टीप्लाई हो जाए उसको छोड़ दो, 3 है ना, 5 7 9, अभी बता रहा हूं मैं आपको, उसके बाद मैं बताऊंगा आपको क्या हटा देना है। 11 13 15, उसके बाद 17, उसके बाद 19, उसके बाद 21, उसके बाद 23, उसके बाद 25। ठीक है, यहां तक दिया गया है, लेकिन इसमें एक 3 को हटा दिया गया है, आपको 3 को हटा देना है, याद रखना है 3 को हटा देना है। उसके बाद आपको 9 को हटा देना है, ठीक है, 9 को हटा देना है। उसके बाद आपको देखो 11 भी है, 13 भी है, 15 भी है, उसके बाद 17 को हटा देना है, उसके बाद 19 है, 21 है, 23 है, 25 है। देखिए 3 9 और 17 को हटा देना है बस। ठीक है, 3 9 17 को हटा दोगे आप, है ना, 3 से डिवाइड हो रहा है, 3 3 3 9 ये हो रहा है, और 17 को हटा देना है, ये याद रखना। मतलब कि कोई तरीका निकाल लिया करो याद करने का। हम्म, चलिए आगे, जब आपका ताल का आपका याद रहेगा तो ऑटोमेटिक आपको फिर तो खाली का भी याद रह जाएगा। आइए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 90, टप्पा गायन शैली का संबंध किस गति से है? शुद्ध, भिन्ना, बेसरा, गीति से है, साधारणी। गीति थोड़ा गलत लिखा हुआ है, ठीक है।
देखिए राइट आंसर है सी, सी बेसरा। ठीक है, टप्पा गायन शैली का संबंध बेसरा गीति से है, तो गीति ऐसे लिखा जाता है। हाँ, और टप्पा पंजाब में लोक गीतों में प्रभावित गायन शैली है जो पंजाबी ताल में गाई जाती है। इसमें मुर्की, खटका तथा द्रुत लय में छोटी छोटी तानों का प्रयोग किया जाता है। टप्पा के जन्मदाता मूलतः लखनऊ के सौरी मियां को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 90 है, टप्पा गायन शैली का संबंध किस गीति से है? शुद्धा, भिन्ना, बेसरा, साधारणी। शुद्धा से कौन है? ध्रुपद, भिन्ना से धमार और बेसरा से टप्पा आता है, तो बेसरा इसका सही आंसर होगा। टप्पा गायन शैली का संबंध बेसरा गीति से है। ओके, टप्पा पंजाब के लोक गीतों से प्रभावित गायन शैली है जो पंजाबी ताल में गाई जाती है। इसमें मुर्की, खटका तथा द्रुत लय की छोटी छोटी तानों का प्रयोग किया जाता है। ओके, चलिए आगे क्वेश्चन नंबर 91 है, सारंगदेव ने संगीत रत्नाकर में शुद्ध विकृत मिलाकर कुल कितने स्वर माने हैं? 12, 13, 17, 19। इसका सही आंसर है डी 19। ओके, सारंगदेव ने संगीत रत्नाकर में शुद्ध विकृत मिलाकर कुल 19 स्वर माने हैं। सारंगदेव ने 7 शुद्ध 12 विकृत कुल 19 स्वरों का वर्णन किया है। इसके अतिरिक्त इन्होंने निबद्ध तथा अनिबद्ध के 75 प्रकार में प्रबंध बताए, 75 प्रबंध भी इन्होंने बताए हैं। क्वेश्चन नंबर 92 है, आड़ की लयकारी क्या है? तीन बटे दो, दो बटे तीन, पांच बटे तीन या सात बटे चार? सात बटे तीन। आड़ की, मैंने आड़ के ऊपर इसको अच्छे से मैंने समझाया है, एक, एक वीडियो क्लास हुई थी उसमें मैंने अच्छे से समझाया है उसे, आड़ कैसे निकालते हैं, तो वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। आपको आना चाहिए आड़ बिहाड़ कैसे निकाला जाता है। तो इसका सही आंसर है ए तीन बटे दो। सामान्यतः अर्थ में भी टेढ़ी लयकारी जैसे 1 और 3 2 में 3 3 4 4 में 5 इत्यादि को आड़ कहते हैं। ठीक है, आड़ की लयकारी तीन बटे दो है। आड़ का अर्थ है टेढ़, टेढ़ गुण, ठीक है, डेढ़ गुण। जो मात्राओं में तीन मात्राओं का कहना, बोलना, गाना, बजाना, लिखना आड़ कह की लयकारी है, ठीक है। आड़ का अर्थ क्या है? डेढ़ गुण, ठीक है। दो मात्राओं में तीन मात्राओं को कहना, दो मात्राओं में तीन मात्रा को कहना, ठीक है। तो जब इसे हम लिखते हैं, जब ऐसे होगा ना, ऐसे दो मात्राओं में तीन मात्राओं कहना, तो इसको जब लिखा जाएगा तो ऐसे लिखा जाएगा। देख, बता देता हूँ, डेढ़ गुण जब लिखा जाता है तो ऐसे होता है ना, हम्म, और जब इसे इस तरीके से लिखा जाएगा तो कैसे लिखा जाएगा? तीन बटे दो ऐसे, दो अनुपात तीन ऐसे, तो तीन अनुपात दो ऐसे लिखा जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 93 की ओर चलते हैं। राग जिस स्वर में रहता है वह स्वर क्या कहलाता है? ग्रह स्वर, अंश स्वर, बहुत्व या न्यास स्वर। राग जिस स्वर में रहता है वह स्वर क्या कहलाता है? कितना डिफरेंट तरीके से पूछ दिया गया है ये। सही आंसर इसका बी होगा, अंश स्वर कहलाएगा, ठीक है। क्या कहलाएगा? अंश। राग जिस स्वर में रहता है वह स्वर अंश स्वर कहलाता है। अंश जिस स्वर में राग रहता है, जिस स्वर से परिवर्तित होता है, जिसका प्रयोग अधिक पाया जाता है, ऐसे आधार स्वर को अंश स्वर कहते हैं। अंश स्वर को वादी स्वर और प्रधान भी कहा जाता है। वादी स्वर, प्रधान स्वर अंश स्वर को कहा जाता है। ओके, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 है, आगरा घराने के चौमुखी गायक कौन थे? पंडित विनायक राव पटवर्धन, सवाई गंधर्व, विलायत हुसैन खां, उस्ताद फयाज खां। देखिए इसका सही आंसर होगा डी, ओके, उस्ताद फयाज खां। आगरा घराने के चौमुखी गायक उस्ताद फयाज खां थे। इस घराने की उत्पत्ति अलखदास मूलक द्वारा, अलख द्वार दास तथा मूलक दास द्वारा मानी जाती है। आगरा घराने की गायकी के प्रवर्तक हाजी सुजान खां को माना जाता है, जो अलख दास के पुत्र थे। वे अच्छे ध्रुपद धमार गायक थे। इस घराने के सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति फयाज खां थे, जिसके शिष्य भी नारायण रतनजनकर हुए।
क्वेश्चन नंबर 95 है, स्वर, स्वर एवं समय के अनुसार उत्तर भारतीय रागों को कितने वर्गों में बांटा गया है? 3, 2, 5, 10। स्वर एवं समय के अनुसार उत्तर भारतीय रागों को कितने वर्गों में बांटा गया है? 3, 2, 5, 10। इसका सही आंसर होगा ए 3। ठीक है, 3 इसका आंसर सही होगा। स्वर एवं समय के अनुसार उत्तर भारतीय रागों को 3 भागों में बांटा गया है। ठीक है, पहला है सिंधी प्रकाश राग अर्थात कोमल रे और कोमल ध वाले राग, कोमल रे और कोमल ध, जैसे भैरव, इसको आप याद रखोगे भैरव से, है ना, याद रखने का एक तरीका है बस और कुछ नहीं है। दूसरा हो गया शुद्ध रे और शुद्ध धा, है ना, पहले कोमल रे कोमल धा, फिर शुद्ध रे शुद्ध धा, इस तरीके से याद रखो। फिर तीसरा है कोमल ग कोमल नी, सॉरी कोमल ग और कोमल नी, कोमल ग काफी को याद रख लो, है ना, इसको आप काफी से याद रखोगे। ठीक है, भैरव को काफी को और शुद्ध रे शुद्ध ग ध, ठीक है, ये इस ऐसे राग तो बहुत सारे, बिलावल भी हो गया आपका, हम्म, इस तरीके से आप याद रख सकते हो। याद करने के तरीके होते हैं बहुत सारे जिससे आपको याद रख पाए। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 96, नृत्य सम्राट पंडित बिरजू महाराज का असली नाम क्या है? जगन्नाथ, ब्रजमोहन लाल, बैजनाथ प्रसाद, लच्छू। इनकी मृत्यु अभी अभी हुई है, आपको कमेंट में बताना आप कि कितनी तारीख को हुई थी इनकी मृत्यु, कौन सा मंथ था। देखिए इनका सही आंसर है बी, ब्रजमोहन लाल। बिरजू महाराज का जन्म 4 फरवरी 1938 को लखनऊ उत्तर प्रदेश में हुआ था। उनका पूरा नाम पंडित ब्रजमोहन नाथ मिश्र था। उनके पिता का नाम अच्छन महाराज है, जो कि एक प्रसिद्ध कथक नर्तक थे। अच्छन महाराज के बारे में मैंने बायोग्राफी इनकी बता रखी है, जीवन परिचय इनका बता रखा है, तो वो भी आप जाके देखें। चलिए आगे चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 97 है, नाद के कितने गुण होते हैं? 2, 5, 3 या 4। नाद के कितने गुण होते हैं?
देखिए इसका सही आंसर है सी, तीन गुण होते हैं नाद के, ठीक है। पहला होता है नाद का छोटा बड़ापन होना, दूसरा गुण होता है नाद का ऊंचा नीचापन होना, तीसरा गुण होता है नाद की जाति और उसका गुण, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 98 है, सवा गुण कहलाती है आड़, कुआड़, बियाड़ या ढाई गुण। सही आंसर होगा इसका, देखिए इसका सही आंसर होगा बी, कुआड़ का अर्थ है सवा गुण, ठीक है, एक सही एक बट्टे चार। अब क्या करोगे आप, एक को इसको इंटू कर दोगे, है ना, फोर वन जा फोर, इसको ऊपर वाले से प्लस कर दोगे तो फाइव हो गया ना, फाइव बटे फोर, तो ये होगा, ठीक है। तो अर्थात पांच बटे चार गुण दूसरे शब्दों में पांच मात्राओं में ऊपर वाली मात्रा होती है और नीचे वाले बोल कहलाते हैं, ठीक है। चार, पांच मात्राओं में चार मात्राओं को कहना या लिखना या बजाना कुआड़ कहता है। पहले आप क्या लिखो, ऊपर क्या होता है आपकी मात्रा होती है, नीचे बोल। अब देखो इसे बोल भी कह सकते हो, ये मात्रा भी है, इसे मात्रा भी कह कहोगे, ठीक है ना। आपको अच्छे से बता देता हूं, पांच बटे चार, तो ये आपकी मात्रा हो गई, और ये भी मात्रा ही है, है ना, चार भी जो है वो भी मात्रा ही, इसमें कहना है आपको बोल, क्या कहना है, बोल। तो इसे बोल कहना के से इंडिकेट करो या बोल से इंडिकेट करो, है ना। तो ऊपर वाला हमेशा मात्रा होता है और नीचे वाले में कहना होता है, नीचे वाला बोल होता है, नीचे वाला को मात्रा नहीं बोलोगे, ठीक है ना। है भी, है तो वो मात्रा ही, लेकिन ऊपर वाले मात्रा और नीचे वाले उतनी मात्रा में बोलना है आपको, इतनी मात्रा को इतनी मात्रा में बोलना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 99 है, बृहदेशी ग्रंथ में मूर्छनाओं के कितने भेद बताए गए हैं? 12, 19, 40, 56। सही आंसर है इसका डी, 56। ओके, बृहदेशी ग्रंथ में मूर्छनाओं के 56 भेद बताए गए हैं। पूर्ण, साधारणकृत, षडज और औड़व चतुर्विधि प्रकारों से दोनों ग्रामों को मिलाकर 56 मूर्छनाएं होती हैं। भरत का मूर्छना प्रकरण में इसकी जानकारी मिलती है, ठीक है।
Question number 100, Pandit Vishnu Digambar Paluskar के पिता कौन थे? डीवी पलुस्कर, मदन पाल पलुस्कर, हरिपाल पलुस्कर, गोपाल पलुस्कर। देखिए इसका सही आंसर होगा डी, ओके, गोपाल पलुस्कर। ग्वालियर घराने के प्रसिद्ध संगीतज्ञ पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर का जन्म 1872 के 18 अगस्त श्रावण को तत्कालीन कुंडवाड़ रियासत के बेलगांव नामक स्थान पर हुआ, हुआ। उनके पिता का नाम दिगंबर गोपाल और माता का नाम गंगा देवी था। पिता का नाम क्या था? गोपाल पलुस्कर। क्वेश्चन नंबर 101 है, निम्नलिखित में से कौन सा राग भैरवी ठाट का है? जौनपुरी, पूरिया धनाश्री, केदार या मालकोश। लास्ट वीडियो क्लास में मैंने आपको बताया था जो कि ये, ये राग बहुत ज्यादा पूछा जाता है। हम्म, आप ना एक चीज और कर सकते हो कि जितने भी क्वेश्चन पेपर मैं करवा रहा हूँ उसमें जितने भी राग आ रहे हैं ना, राग लिखा हुआ है और इस राग के बारे में प्रश्न पूछा जा रहा है, उसे एक जगह पे लिख लीजिए और उस राग को अच्छे से कर लीजिए। समझ रहे हो आप? क्या को क्या करना है आपको, क्योंकि राग ज्यादातर देखिए आपको नेट में भी ना राग अलग से सिलेबस में नहीं दिया गया, नहीं, लेकिन पूछा जाता है। हाँ, इसमें दिया हुआ है लेकिन अलग से भी पूछा जाता है, जो नहीं दिया होगा वो भी पूछा जाएगा राग को लेके, ऑप्शन में आपको देखेंगे। तो आपको क्या करना है, जो भी राग है ना आप उसको लिख लेना है। पांच साल तक, पांच साल तक जो क्वेश्चन पेपर करवाए गए हैं, पांच साल पिछले जो एग्जाम हुए उनमें निकाल लीजिए, आपको मिल जाएंगे। उसमें तीस, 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 पच्चीस, तीस राग होंगे, बस पच्चीस तीस राग होंगे, ठीक है। देखिए इसका सही आंसर होगा डी, मालकोश। जनप्रिय राग मालकोश को भैरवी ठाट से उत्पन्न माना गया है। इसमें ऋषभ और पंचम वर्ज्य है। अंत इसकी जाति औड़व औड़व है, वादी मध्यम एवं संवादी षडज है। रात्रि के तृतीय प्रह-, प्रहर में इसे गाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 102 है, किस राग में दोनों मध्यम प्रयोग किए जाते हैं? In which raga both the madhyam are used? Malkauns, Kedar, Bageshri, Madhuvanti.
सही आंसर बी है, केदार में दोनों का ही प्रयोग किया जाता है, आपको अच्छे से पता है। केदार राग में कल्याण ठाट का है, ये जन्य राग है। इसमें दोनों मध्यम तथा अन्य स्वर शुद्ध लगते हैं, वादी म संवादी सा है। वादी क्या है? म है, हाँ, असंवादी सा है, ठीक है। आरोह में रेगा और अवरोह में केवल ग वर्ज है, वर्ज का मतलब वर्जित नहीं लगता, इसलिए इसकी जाति औड़व साड़व है। क्या है? औड़व साड़व है। रात्रि का प्रथम प्रहर इसका गायन समय है, ठीक है, प्रथम पहले प्रहर में इसे गाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 103 है, ख्याल में क्या नहीं होता? ख्याल के पद में प्राय छंदोबद्धता नहीं होती है। दूसरा है, ख्याल में प्राय शांत रस होता है। तीसरा, ख्याल में प्राय ऋतु वर्णन नहीं होता है। चौथा, ख्याल में प्राय चौताल का प्रयोग नहीं, चौताल का प्रयोग होता है। देखिए इसका सही आंसर होगा प्राय के पद में प्राय छंदोबद्धता नहीं होती है, तो ए ही इसका होना चाहिए, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा ना ये ए ही होगा, ठीक है, ए आंसर इसका सही है, क्योंकि ख्याल के पद में प्राय छंदोबद्धता नहीं होती है। क्या नहीं होती? छंदोबद्धता नहीं होती है, तो ये आपका सही आंसर है। देखो अब ये क्या है, दूसरा क्या है कि ख्याल में प्राय शांत रस होता है, प्राय में प्राय शांत रस होता है, तो ये तो सही है भाई, है ना, शांत रस में होता है ख्याल। हाँ, ख्याल में प्राय ऋतु वर्णन नहीं होता है, तो ऋतु वर्णन भी होता है, ठीक है। और तीसरा है आपका ख्याल में प्राय चौताल का प्रयोग किया जाता है, चौताल का प्रयोग होता है ख्याल में, तो ख्याल में चौताल का प्रयोग भी होता है, ख्याल में ऋतु वर्णन भी होता है और ख्याल में शांत रस का भी प्रयोग किया जाता है, लेकिन छंदोबद्धता नहीं होती है। ख्याल के पद में प्राय छंदोबद्धता नहीं होती है, ठीक है। तो पहला इसका आंसर सही होगा।
चार ताल का प्रयोग ध्रुपद गायन में किया जाता है। ख्याल गायन में तिलवाड़ा, झुमरा, रूपक, एक ताल, झपताल, तीन ताल आदि में प्रयोग होता है। गीत का वह प्रकार जिसमें राग के नियमों की रक्षा करते हुए अलाप, तान, बोलबाट, खटका, मुर्की, सरगम आदि भिन्न अलंकारों द्वारा तबले के साथ गायन अपनी भावनाओं को जब अभिव्यक्त करता है तो ख्याल की रचना होती है। विलंबित और द्रुत ख्याल के दो प्रकार होते हैं। <clears throat> देखिए क्वेश्चन नंबर 104 है, पी सांबा मूर्ति कौन थे? सांब मूर्ति कौन थे? गायक, वादक, नर्तक या संगीत शास्त्री? कहीं से भी क्वेश्चन पटक देंगे, ठीक है, कहीं से भी उठाएंगे और क्वेश्चन पटक दिया जाएगा। <clears throat> अब देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डी, संगीत शास्त्री थे। क्या थे? संगीत शास्त्री थे। पी साम्बमूर्ति संगीत शास्त्री थे। पंडित साममूर्ति एक भारतीय संगीतज्ञ, लेखक और श्री व्यंकटेश्वर विश्वविद्यालय, वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय तिरुपति में संगीत शास्त्री के प्रोफेसर थे। वेंकटेश्वर वह संगीत पर कई पुस्तकों के लेखक थे, जिसमें a dictionary of South Indian music and musician, great composers, South Indian music आदि है। ठीक है यार, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही थी। आप कुछ चीज़ें होती हैं जो मैं नहीं उसको प्रोनाउंसिएशन अच्छे से नहीं कर पाता, कुछ वर्ड्स होते हैं ऐसे। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 105, स्टाफ नोटेशन के ग्रैंड स्टाफ में कितनी रेखाएं खींची जाती हैं? 5, 6, 10, 11। How many lines are drawn in grand staff of staff notation? 5, 6, 10, 11. Is right answer D is right answer.
11। स्टाफ नोटेशन के ग्रैंड स्टाफ में 11 रेखाएं खींची जाती हैं। पहले एक रेखा खींची जाती है जिसे मध्य सप्तक का सा माना जाता है और इस मध्य सा को मिडिल सी कहते हैं। फिर इस मध्य सा रे, रेखा के ऊपर और नीचे पांच पांच समांतर रेखाएं खींची जाती हैं। उल्लेखनीय है कि इन 11 रेखाओं के समूह को ग्रेट स्टेव या ग्रेट स्टाफ कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 106, जब स्वर अपने स्थान से एक सेंटीटोन ऊंचा हो जाता ऊंचा हो तो वह क्या कहलाता है? शार्प, फ्लैट, क्रोसे या की सिग्नेचर। देखिए इसका सही आंसर होगा ए। जब स्वर अपने स्थान से एक सेमीटोन ऊंचा हो तो वह शार्प हो जाता है। ठीक है, स्टाफ पद्धति में तेज स्वर को दर्शाने के लिए ऐसे हैज का प्रयोग, शार्प चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। बी टाइप का ऐसे करके कोमल को दर्शा दर्शाता है, फ्लैट कहते हैं इसे। ठीक है, इसे फ्लैट कहते हैं। हम्म? सी के आगे वाले बट, बटन को क्या कहा जाता है? शार्प कहा जाता है, क्योंकि सी से तेज ऊंचा आवृत्ति होती है, या इसे डी बी या डी फ्लैट भी कहते हैं। ठीक है, क्योंकि इसमें डी की तुलना में एक कम आवृत्ति होती है। ठीक है, आप हारमोनियम पे ना इस चीजों को अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 107 है, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर का जन्म महाराष्ट्र के किस स्थान पर हुआ है? इंदौर, कोल्हापुर के कुरुंदवाड़, दे, देवास, पूना।
इसका जो सही आंसर है वो है बी, कोल्हापुर कुरुंदवाड़। ग्वालियर घराने के प्रसिद्ध संगीतज्ञ पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर का जन्म 1872 के 18 अगस्त सावन पूर्णिमा के तत्कालीन कुरुंदवाड़ रियासत के बेलगांव नामक स्थान पर हुआ। इनके पिता का नाम दिगंबर गोपाल और माता का नाम गंगा देवी था। क्वेश्चन नंबर 108 है, प्राचीन काल में आलाप के रूपकालाप्ति के कितने भेद हैं? 5, 4, 3, 2। राइट आंसर डी 2। कैसे देखिए, प्राचीन काल में आलाप के रूपकालाप्ति के दो भेद हैं, प्रतिगणता भंजन है और बंदिश में किया जाने वाला आलाप रूपकालाप्ति था। इसके दो भेद हैं, प्रतिग्रहणिका और भंजनी। प्रतिग्रहणिका में ताल को बार बार छोड़कर आकार में आलाप किया जाता था। भंजनी के भी स्थान भंजनी और रूपक भंजनी दो भेद थे। सोलह बट्टे पंद्रह किसका गणितीय मूल है, मूल्य है? दो स्वर का, दो श्रुति का, दो तालों का, ग्राम मूर्छनाओं का। देखिए इसका सही आंसर होगा बी, श्रुतियों का। ठीक है, सोलह पंद्रह दो श्रुतियों का गणितीय मूल्य है, इसको सेमीटोन या अर्धस्वर कहते हैं और सेवर्ट इसका मान 28 होता है। वह नाद जिसे हम स्पष्ट रूप से सुन सकें, समझ सकें तथा किन्हीं दो नादों के बीच का अंतर बता सके, श्रुति कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 110, नीसा रे म रे प म रे सा पहचानिए इसको। केदार, काफी, वृंदावनी, सारंग, बिलावल। नी देखो क्या है, मंद्र सप्तक का नी है, और रे के बाद सीधे कहा जा रहा है वो म, म के बाद फिर रे पे आ रहे हैं।
देखिए इसका सही आंसर होगा सी, वृंदावनी सारंग। जैसे ही आप समझ गए ना कि रे नी सा रे म, रे से सीधे म पे जा रहा है ना, तो काफी तो हटाई दीजिए और बिलावल को हटा दीजिए, फिर दो में से हो सकता था। तो रे, फिर आप अगला देखिए प सा रे सा, ऐसे नहीं लगता केदार में, ऐसे वृंदावनी सारंग में लगता है। तो मैंने कैसे पहचाना इसे? चलन से पहचाना, चलन से पहचाना। और इसमें विकृत तो नहीं था, लेकिन मैं फिर विकृत देखता, चलन और विकृत देखता तो पता चल जाता। तो सी है नी सा रे म रे प म रे सा, राग वृंदावनी सारंग है। वृंदावनी सारंग राग का जन्म काफी ठाट से माना गया है। इसमें गंधार और धैवत वर्जित है। अंत इसकी जाति औड़ा औड़ा है। इनमें दोनों निषाद का प्रयोग होता है, वादी रे संवादी प। रे क्या है? वादी संवादी प है। दिन का तृतीय प्रहर का इसमें प्रयोग किया जाता है। गायन समय है इसका दिन का तीसरा प्रहर, ठीक है, वृंदावन, ये याद रखना। इसके अलावा सारंग के अन्य प्रकार भी हैं, शुद्ध सारंग, मियाँ की सारंग, बड़हंस की सारंग और सामंत सारंग, ठीक है। ये सारंग के प्रकार है। शुद्ध सारंग भी है, मियाँ की सारंग भी है, सामंत सारंग भी है और हंस की सारंग भी है। देखिए क्या है कि क्वेश्चन नंबर 111 है, पटियाला घराने के प्रसिद्ध गायक कौन थे? बड़े मोहम्मद खां, बड़े गुलाम अली खां, अब्दुल करीम खां, अल्लाह दिया खां। सही आंसर है इसका बी, बड़े गुलाम अली खां, ठीक है। पटियाला घराने के प्रसिद्ध गायक बड़े गुलाम अली खां थे। इनका जन्म 2 अप्रैल 1902 को कसूर पंजाब, ब्रिटिश भारत, वर्तमान पंजाब पाकिस्तान में हुआ था। इस घराने के मूल पुरुष कल्लू खां, तानरस खां दिल्ली घराना के शिष्य थे। इस घराने की अल-, अलैया फतू वे नजाकत सलामत की जोड़ियों से विशेष ख्याति प्राप्त है, ठीक है। तो पटियाला से सबसे ज्यादा बड़े गुलाम अली खां को ही पूछा जाता रहा है और पूछा जाएगा भी। क्वेश्चन नंबर 112 है, लल्लन पिया किससे संबंधित है? ठुमरी, ख्याल, ध्रुपद या टप्पा। ये टीजीटी में भी पूछा गया था, ठीक है ना, ये आपका टीजीटी में भी पूछा जा चुका है।
ललन पिया किससे संबंधित है? Right answer is a thumri से संबंधित है भैया। अब इसको बारे में पढ़ लीजिए थोड़ा क्या है, थोड़ा नीचे कर लेते हैं हम। ललन पिया ठुमरी से संबंधित है। ठुमरी भाव प्रधान चंचल गायन शैली है। इस विधा में श्रृंगार रस की अधिकता रहती है। लखनऊ के नवाब वाजिद अली शाह को ठुमरी का आविष्कारक माना जाता है। किसको? वाजिद अली शाह को ठुमरी का आविष्कारक माना जाता है। इस गायन विधा में राग की शुद्धता का ध्यान नहीं रखा जाता है, इसलिए मिश्र राग के लिए उपयुक्त है, इसलिए इसे उपराग राग, राग भी कहते हैं। और ठुमरी गायन में दो भे, दो भेद हैं, बोल बाट और बंदिश की ठुमरी, ठीक है। और उपशास्त्रीय संगीत इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मिश्र हो जाता है, इसलिए उपशास्त्रीय संगीत के नाम से भी ये जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 113 है, इनमें से संधि प्रकाश राग को पहचानिए। Puriya Dhanashree, Kedar, Bihag, Jaunpuri. Identify the Sindhi Prakash raag among given below. Puriya Dhanashree, Kedar, Bihag, Jaunpuri. Right answer is A, Puriya Dhanashree. Okay, अब देखिए दिन का थोड़ा सा मैं इसे, दिन वे रात की सिंधी बेला में गाए जाने वाले राग सिंधी प्रकाश राग कहलाते हैं। इसका गायन समय सुबह और शाम को 4 बजे से 7 बजे माना जाता है। पूरिया धनाश्री सिंधी प्रकाश राग है। सायकालीन सिंधी प्रकाश राग में यह राग अधिक लोकप्रिय है, ठीक है। सांझ के समय में जो गाया जाने वाला राग है वो सबसे ज्यादा लोकप्रिय यही है। मारवा, श्री, पूर्वी आदि रागों की अपेक्षा गाय, गायक पूरिया धनाश्री राग अधिक पसंद करते हैं, ठीक है ना। तो ये भी है, मारवा भी है, श्री भी है, पूर्वी भी है, लेकिन सबसे ज्यादा सिंधी, पूरिया धनाश्री को पसंद किया जाता है। लाइट म्यूजिक में भी इसका प्रयोग काफी है। क्वेश्चन नंबर 114 है, राग पूरिया, राग पूर्वी का वादी संवादी क्या है? गनी, रेधा, धरे, सापा।
राइट आंसर है ए। ओके, ए इसका राइट आंसर है गनी। राग पूर्वी राग को पूर्वी ठाट जन्य राग माना गया है। इसमें रे ध कोमल गनी शुद्ध तथा दोनों मध्यम का प्रयोग किए जाता है। इसकी जाति संपूर्ण है। गंधारवादी और निषाद संवादी इसे सायकाल गाया बजाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 115 है, सामा स्वर संगति किस राग की में प्रयुक्त नहीं होती? मालकोश, मारू बिहाग, केदार, पुरिया धनाश्री। सही आंसर होगा इसका डी, पुरिया धनाश्री में नहीं होती, बाकी तीनों में होती है। सामा स्वर संगति पूरिया धनाश्री राग में प्रयुक्त नहीं होती। इस राग में शुद्ध मध्यम के साथ तीव्र मध्यम का भी प्रयोग होता है। यह सायकालीन सिंधी प्रकाश राग है। पूरिया धनाश्री राग को पूर्वी ठाट जन्य राग माना गया है। अंत राग मालकोश राग मारू बिहाग केदार में सामा स्वर संगति प्रयुक्त की जाती है। क्वेश्चन नंबर 116 है, प्राकृतिक ग्राम के स्वर भारतीय संगीत के किस ठाट को प्रस्तुत करते हैं? काफी, बिलावल, कल्याण, भैरवी। देखिए इसका सही आंसर होगा बी, बिलावल। ठीक है, प्राकृतिक ग्राम के स्वर भारतीय संगीत में बिलावल ठाट को प्रस्तुत करते हैं। सप्तक के ठाट की और ठाट से राग की रचना मानी गई। अंत ठाट को राग का पिता माना गया। प्रत्येक राग विशिष्ट समय पर किसी न किसी विशिष्ट भाग मूल थीम को घोतक है। क्वेश्चन नंबर 117, पंडित भातखंडे जी का प्रमुख पेशा क्या था? डॉक्टर, शिक्षक, वकील या इंजीनियर?
देखिए इसका सही आंसर होगा सी, वकील थे वो, आपको अच्छे से पता होगा, 1883 में इन्होंने किया था वकालत। ये देखिए इसका सही आंसर वकील होगा। पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी का जन्म 10 अगस्त 1860 में बम्बई प्रांत में बालकेश्वर नामक स्थान पर हुआ था। पंडित भातखंडे जी का प्रमुख पेशा वकील था, ठीक है, वकील थे वो एक। सन 1883 में बीए किया था इन्होंने, ठीक है, 1883 में बीए किया था इन्होंने। 1890 में इन्होंने एलएलबी की परीक्षा उत्तीर्ण की थी। याद रखना, ये पूछ दिया जाता है, दोनों याद रखना, बीए कब किया, एलएलबी किया, एलएलबी जरूर याद रखना। 1890 में इन्होंने एलएलबी किया था। कुछ समय तक वकालत भी करते रहे ये। देखिए कौन सी लाइन में थे, किस लाइन में आ गए, ऐसे ही होता है जीवन में, आप किसी लाइन में होंगे किसी लाइन में चले जाओगे, किसी लाइन में जॉब कर रहे होगे, किसी लाइन की आपने एजुकेशन किसी लाइन में होगा, काम किसी लाइन में और कर रहे होगे, पढ़ाई किसी चीज़ की की होगी, कहीं कहीं भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, ऐसे ही होता है लाइफ। चलिए आगे चलते हैं। देखिए ये प्रश्न है, ये इसको थोड़ा दोबारा मैं चेक करूंगा, ठीक है, एक और चेक मुझे करना है, लेकिन तब तक मैं आपको ये प्रश्न बता देता हूं, अभी आप इसे सही आंसर इसका बताना, ठीक है। निम्न में से ट्रेबल क्लेफ का चिन्ह कौन सा है? ये चिन्ह दे रखा है और इसका आंसर डी है, दिया गया है। ट्रेबल क्लेफ का चिन्ह है, ट्रेबल क्लेफ को जी क्लेफ कहते हैं। ट्रेबल क्लेफ से मध्य और तार सप्तक के स्वर दिखाई जाते हैं, ठीक है। तो ये इसका है, बाकी इसको एक बार रीचेक करके मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 119 पे चल रहे हैं। पहचानिए ताल है ये, पहचानिए। धिन धा तिरकिट धिन धिन धागे तिरकिट तिन ता तिरकिट धिन धिन धागे तिरकिट धिन। सही आंसर इसका है, इसका देखिए पहले क्या है ऑप्शन मैंने नहीं दिखाया, सॉरी। ऑप्शन है दीपचंदी, आड़ा चौताल और झुमरा और फरोदस्त। राइट आंसर इसका झुमरा, ओके, झुमरा इसका सही आंसर है। धिन धा तिरकिट धिन धिन धागे तिरकिट तिन ता तिरकिट धिन धिन धागे तिरकिट, यह जो ताल है वो झुमरा ताल है। झुमरा ताल में चौदह मात्राएं होती हैं, इसमें चार विभाग एक चार ग्यारह पर ताली और आठ पर खाली होता है।
ठीक है, मिश्र जाति के ये ताल है और तीन चार तीन चार करके इसका छंद है। अंत यह एक अर्ध संपदी ताल कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 120 है, ग रे ग प ध नि सा स्वर किस अंग में प्रयुक्त होता है? सारंग, कल्याण, बिलावल या आसावरी। और आप सबसे निवेदन है कि आप सबके लिए देखो मैं कितनी मेहनत करता हूँ, कितने क्वेश्चन पेपर लाता हूँ इधर उधर से करके, और उसके बाद आपको चीज़ें मैं करवाता हूँ, इतना टाइम देता हूँ। तो आपसे एक निवेदन है कि आप शेयर ज़रूर करें, हाँ, जितना हो सकता है कि आप चैनल को शेयर करें। मैं इतना नहीं बोलता किसी को आप सब्सक्राइब करो, लाइक करो, एंड में बोल देता हूँ, लेकिन आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो और सब अच्छा हो। देखिए इसका सही आंसर होगा सी, बिलावल होगा। ग ग रे ग प आ रहा है तो सीधे बिलावल में ही ऐसे लगता है। तो ग रे ग प धनी सा स्वर समूह बिलावल अंग में प्रयुक्त होता है। ठीक है, इस राग में सात शुद्ध स्वर लगते हैं, वादी, धैवत और संवादी, गंधार। वादी क्या है? ध। संवादी क्या है? ग, ध ग। ठीक है, गायन समय प्रातकाल, इससे तीन ताल में गाया बजाया जाता है। राग बिलावल में कोमल निषाद के प्रयोग से राग अलहिया बिलावल का निर्माण हुआ है। और राग बिलावल के कोमल निषाद के प्रयोग से राग अलहिया बिलावल का निर्माण हुआ है, है ना। मतलब कि शुद्ध, सब कुछ शुद्ध है, बस कोमल निषाद का प्रयोग इसमें कर दिया जाता है अवरोह में। स्वर नाम से स्पष्ट है कि अलहिया बिलावल राग में बिलावल का एक प्रकार है। बिलावल के कई अन्य प्रकार भी प्रचार में है। क्वेश्चन नंबर 121 है, भरत मत के अनुसार कितने राग रागनियां माने गए? पांच छत्तीस, पांच तीस, छह छत्तीस, छह तीस।
देखिए इसका सही आंसर होगा डी, ठीक है, छह तीस। भरत मत और हनुमत, भ और एच, बी एच याद रखना। भरत मत हनुमत, इन दोनों में छह वे तीस रागनियां मानी गई हैं, भरत और हनुमत। और सोमेश्वर और कल्लीनाथ, एस के, एस के, सोमेश्वर और कल्लीनाथ, इन दोनों को ही शिव के नाम से जाना जाता है। सोमेश्वर मीन्स भी शिव, कल्लीनाथ का मतलब भी शिव का होता है, ठीक है। सोमेश्वर मतलब भी शिव होता है, कल्लीनाथ का मतलब भी शिव होता है। तो सोमेश्वर मत और कल्लीनाथ मत के अनुसार इसमें छह राग में छह राग और छत्तीस रागनियां मानी जाती हैं, है ना। जहां सोमेश्वर भगवान शंकर, सोमेश्वर और कल्लीनाथ, जहां पे भगवान का नाम हो जाएगा वहां पे सोमेश्वर कल्लीनाथ, वहां पे छह छत्तीस हो जाएगा, सबसे ज्यादा महादेव सबसे आगे, ठीक है। और भरत जी, भरत मत हनुमत मत, है ना, तो इस इनको मिलेगा तीस, ठीक है। तो भरत मत अनुसार भैरव, मालकोश, हिंडोल, दीपक, श्री और मेघराग प्रत्येक की पांच पांच रागनियां और आठ आठ पुत्र और पुत्र वधुएं मानी जाती थी। क्वेश्चन नंबर 122 है, अवद्रुत या अनिद्रुत का चिन्ह कौन सा है? अनिद्रुत है वो, अनुद्रुत। थोड़ा पानी पी लूं मैं। देखिए इसका सही आंसर होगा सी, ये अनिद्रुत का चिन्ह है, ये अणुद्रुत ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, ये गलत है, इस तरीके से लिखा जाएगा। इसका ये चिन्ह इस प्रकार से होता है, चंद्र आकार का। इसका अक्षरकार मात्रा है। जिस प्रकार उत्तर भारतीय ताल पद्धति में सुविधा तथा ताल के स्वरूप को स्थापित करने के लिए विभाग बनाए गए हैं, उसी प्रकार दक्षिण ताल पद्धति में अंग बनाए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 123 है, ठीक है, एक सौ हारमोनी संगीत में एक साथ कम से कम कितने स्वरों का प्रयोग होता है? एक, दो, तीन, चार।
मेरे मेरे चैनल पे जितने भी वीडियो हैं सब फ्री है, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि मैं ऐसा सोचता हूँ कि अगर आप किसी को भी कुछ भी हेल्प करना चाहते हो, किसी की भी सपोर्ट करना चाहते हो, आपके पास जो भी नॉलेज है वो आप यूट्यूब पे दिखाओ, जो भी आपको आता है वो क्या, ताकि किसी की हेल्प हो। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अर्निंग होती रहती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। साल में एक बार कभी आ गया आ गया, वरना नहीं आता वो भी, ठीक है। तो ये सिर्फ मेहनत है, आपको पता ही है कि कितनी मेहनत लगती होगी, आप खुद सोच सकते हैं। तो ये सब सिर्फ आप सबके लिए है, इसलिए आप सब शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी, तीन। हारमोनी संगीत में एक साथ कम से कम तीन स्वरों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना, जैसे हम कोड का प्रयोग करते हैं, है ना। दो या दो से अधिक स्वरों को एक साथ बजाने से उत्पन्न मधुर भाव को हारमोनी या स्वर संवाद कहते हैं। हिंदी में क्या कहेंगे? स्वर संवाद कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 124, सामगान में कितने स्वरों का व्यवहार मिलता है? तीन, पांच, सात या बारह। सामगान में कितने स्वरों का व्यवहार मिलता है? सही आंसर इसका ए, तीन, ठीक है। सामगान में तीन स्वरों का व्यवहार मिलता है। सामगान तीन स्वर उदांत, अनुदांत और स्वरित किया जाता है। आगे चलकर स्वरों की संख्या सात हो गई थी, जिनके नाम कृष्ट प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, मंद्र और अति स्वर है। कृष्ट मीन्स सा, फिर प्रथम मीन्स रे, द्वितीय मीन्स ग, चतुर्थ मीन्स म, फिर चतुर चतुर्थ मीन्स प, चतुर्थ मीन्स प, मंद्र मीन्स प के बाद क्या धा, और उसके बाद अति स्वार मीन्स नी। इस तरीके से ये आप ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट ज़्यादा है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट ज़्यादा है ये, ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे, क्वेश्चन नंबर 125 है, पंडित भातखंडे ने कितने विकृत स्वर सिद्ध किए हैं? दो, तीन, चार, पांच। देखिए इसका सही आंसर होगा डी, पांच किए हैं। पंडित भातखंडे ने पांच विकृत स्वर सा, रे कोमल, रे ग कोमल, म तीव्र, ध कोमल, नी कोमल सिद्ध किए हैं। पांच स्वर ऐसे होते हैं जो शुद्ध तो होते ही हैं, साथ ही साथ विकृत भी होते हैं। जो स्वर अपने निश्चित स्थान से थोड़ा ऊपर जाते हैं अथवा चढ़ जाते हैं वे विकृत स्वर कहलाते हैं। ठीक है, या तो चढ़ जाएंगे थोड़ा या उतर जाएंगे, हाँ, तो वो विकृत कहलाएंगे। देखो, तो ये था पूरा क्वेश्चन पेपर। पूरा क्वेश्चन पेपर हो गया है, 125 के 125 प्रश्न यहाँ पे हो चुके हैं। मुझे उम्मीद है आप सभी को अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, वहाँ पे क्यूज होते हैं, वहाँ पे भी कमेंट करके कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। वहाँ पे बहुत सारे लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, बहुत सारे लिंक है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। बहुत सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएगी, बुक्स आपको मिल जाएगी वहाँ पे बहुत सारी, तो वहाँ पे जाके आप बुक्स की पीडीएफ मिल जाएगी, तो वहाँ पे जाके आप सारी चीज़ें देख सकते हैं, हम्म, ताकि इससे आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। ये सारा क्वेश्चन पेपर अच्छे से कर लीजिए, क्योंकि यूपी टीजीटी का कभी भी एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। और बहुत ही जल्दी एलटी ग्रेड का भी आने वाला है, तो एलटी ग्रेड की भी तैयारी आप स्टार्ट कर दीजिए। एमपी का अभी होने वाला है, बिहार में आने वाला है, तो बहुत ज़्यादा पेपर आपके होने वाले हैं, तो अच्छे से लग जाइए। वो होता है ना कि बार बार अभ्यास करने से सफलता मिलती ही मिलती है। करत करत अभ्यास में जड़मत हो तो सुजान, रस्सी आवत जात है सिर पर पड़त निशान। तो बार बार अभ्यास करने से चीज़ें ज़रूर मिलती हैं। तो आज के लिए इतना ही। तो अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, खुश रहिएगा, मस्त रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, प्रिपरेशन के साथ ज़बरदस्त रहिएगा। तो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।
Yeah.